हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब। आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी में चैप्टर नंबर 14 Ecosystem. तो देखो, इस चैप्टर को करने से पहले सबसे पहले अपन ये समझते हैं कि इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन कैसे होता है। तो जो सबसे फंडामेंटल यूनिट होती है किसी भी इकोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन की, वो क्या होती है? इंडिविजुअल। और फिर एक ही स्पीसीज के सारे इंडिविजुअल का जो कलेक्शन होता है, जो किसी पर्टिकुलर एरिया में किसी पर्टिकुलर टाइम पर है, उसे अपन क्या कहते हैं? पॉपुलेशन। और फिर उस पर्टिकुलर जगह पर जितने भी स्पीसीज की पॉपुलेशन है उन सबको कलेक्ट करेंगे तो क्या बनती है? कम्युनिटी। और फिर उस पर्टिकुलर जगह पर या उस पर्टिकुलर टेरिटरी में जो भी लिविंग और नॉन लिविंग का कलेक्शन हो जाएगा पूरा, उसे अपन क्या कहेंगे? Ecosystem. और फिर Ecosystem से बड़ी यूनिट क्या होती है? बायोस्फीयर। तो बेसिकली Ecosystem एक तरह की यूनिट है और ये वो यूनिट है जिसमें बायोटिक और एबायोटिक दोनों कंपोनेंट एक साथ आते हैं। तो ecosystem is a self sustaining, self sustaining मतलब अपने आप मेंटेन होता है, sustaining structural and functional unit of nature. Nature की ये स्ट्रक्चरल यूनिट है, इसका मतलब Ecosystem से मिलकर पूरा नेचर बनता है। बहुत सारे Ecosystem मिल जाएंगे तब पहले बायोस्फीयर बन जाएगा और पूरा नेचर बन जाएगा। तो नेचर का स्ट्रक्चरल यूनिट भी कौन है? Ecosystem. और जो उस नेचर में पर्टिकुलर जो फंक्शंस होते हैं, जैसे फूड फॉर्मेशन होना, एनर्जी ट्रांसफर होना, न्यूट्रिएंट का साइक्लिंग होना, वो सब भी कौन परफॉर्म करता है? Ecosystem परफॉर्म करता है। तो Ecosystem की डेफिनेशन में अपन को तीन टर्म अच्छे से लिखनी है, एक सेल्फ सस्टेनिंग, एक स्ट्रक्चरल यूनिट है, एक फंक्शनल यूनिट है। तो Ecosystem की क्या डेफिनेशन हो गई? It is a self sustaining structural and functional unit of nature और which contain abiotic and biotic factor, जिसमें बायोटिक और एबायोटिक बोले तो लिविंग और नॉन लिविंग दोनों कंपोनेंट होते हैं। अब जब अपन इकोलॉजी की डेफिनेशन वगैरह करते हैं तो वैसी ही डेफिनेशन, मतलब उसकी डेफिनेशन में भी ऐसी ही कुछ टर्म्स आती है। तो बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते हैं कि इकोलॉजी और Ecosystem में क्या फर्क है। तो इकोलॉजी बेसिकली एक तरह की स्टडी है, जबकि Ecosystem नेचर की एक यूनिट है। अब इस यूनिट के बारे में स्टडी अपन जिस बायो की ब्रांच में करते हैं उसे अपन इकोलॉजी कह सकते हैं। तो Ecosystem बेसिकली नेचर की एक स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है, उसकी स्टडी करना क्या कहलाता है? इकोलॉजी कहलाता है। एक एजी टेंसले करके एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने क्या Ecosystem जो है वो टर्म दी थी, ठीक है। अब पहले अपन देखते हैं टाइप्स ऑफ Ecosystem क्या होते हैं। तो Ecosystem को अपन दो तरह से डिवाइड कर सकते हैं। पहला कि Ecosystem जो है वो किस हैबिटाट में या किस जगह पर है, उसके बेसिस पर Ecosystem दो तरह के हो सकते हैं, टेरेस्ट्रियल और कौन सा हो सकता है एक्वेटिक। टेरेस्ट्रियल Ecosystem में कौन-कौन से एग्जाम्पल हो जाएंगे? फॉरेस्ट हो जाएगा, ग्रासलैंड हो जाएगा, डेजर्ट हो जाएगा।
और एक्वेटिक Ecosystem में क्या हो जाएगा? Pond, lake, wetland, river, estuary. अब ये जो टर्म होती है ये बेसिकली उन जगह के लिए इस्तेमाल की जाती है जहां पर रिवर का वाटर जो है वो ओशियन के साथ क्या होता है, मिक्स हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है अपने Ecosystem जो होता है वो कौन मेंटेन कर रहा है, मतलब उसमें ह्यूमन का इंटरफेयर है या नहीं है। तो अगर वो नेचुरली मेंटेन हो रहा है तो उसे अपन नेचुरल Ecosystem कहेंगे, जैसे forest, grassland, pond, lake, water, wetland, river, ये सब किसमें आएंगे? नेचुरल Ecosystem में आएंगे। और अगर वो ह्यूमन उसको कंट्रोल कर रहा है या ह्यूमन उसे, मतलब ह्यूमन का इंटरफेरेंस है, तब उसे अपन मैन मेड कहेंगे, जैसे क्रॉप लैंड हो गया, एक्वेरियम हो गया। नेक्स्ट है, अभी अपन ने डेफिनेशन में लिखी थी कि नेचर की Ecosystem क्या है, स्ट्रक्चरल यूनिट भी है और फंक्शनल यूनिट भी है। तो अपन एक एक करके दोनों को देखते हैं। पहले अपन समझते हैं स्ट्रक्चरल यूनिट कैसे है और फिर अपन देखेंगे कि क्या फंक्शन वो परफॉर्म करता है। तो जहां तक स्ट्रक्चरल यूनिट की बात की जाए तो एक Ecosystem में दो तरह के कंपोनेंट होते हैं, एबायोटिक जो कि बेसिकली नॉन लिविंग कंपोनेंट है, बायोटिक जो बेसिकली लिविंग कंपोनेंट है। एबायोटिक में क्या क्या आ जाता है उस पर्टिकुलर जगह पर, टेम्परेचर क्या है, लाइट क्या है, विंड कैसी है, ह्यूमिडिटी कैसी है, सॉइल का नेचर कैसा है, न्यूट्रिएंट्स कितने हैं, मिनरल्स कितने हैं, ये सब किसमें आएंगे, एबायोटिक कंपोनेंट में। और बायोटिक कंपोनेंट में लिविंग थिंग्स आती है, वो भी तीन तरह की हो सकती है। प्रोड्यूसर्स जो क्या करते हैं, ऑटोट्रॉफ्स होते हैं जो सनलाइट का इस्तेमाल करके फूड को प्रोड्यूस करेंगे। इसमें कौन से आते हैं, ग्रीन प्लांट आ जाते हैं, साइनोबैक्टीरिया वगैरह आते हैं, फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म आ जाएंगे। कंज्यूमर कौन से होते हैं, जो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली डिपेंड करते हैं किसके ऊपर, प्रोड्यूसर के ऊपर। इनमें primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer ये सब आते हैं। जो ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूसर को खाते हैं उन्हें प्राइमरी कंज्यूमर कहते हैं, और जो प्राइमरी को कंज्यूम करते हैं उन्हें सेकेंडरी, और जो सेकेंडरी को कंज्यूम करते हैं उन्हें टर्सरी। सेकेंडरी और टर्सरी कंज्यूमर प्रोड्यूसर को तो नहीं खाते, लेकिन प्रोड्यूसर को खाने वाले ऑर्गेनिज्म को खाते हैं, तो इनडायरेक्टली वो भी किस पे डिपेंड कर रहे हैं, प्रोड्यूसर पर ही कर रहे हैं। तो कंज्यूमर जो होता है वो क्या होता है, डिपेंड्स ऑन ऑटोट्रॉफ डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। फिर होता है डीकंपोजर। जब प्रोड्यूसर और कंज्यूमर की डेथ हो जाएगी तो उनके अंदर जो भी न्यूट्रिएंट्स इकट्ठे हो गए थे बायोमास के फॉर्म में, उनसे वापस नेचर में रिलीज करने का काम किसका होगा, डीकंपोजर का होगा। तो कन्वर्ट ऑर्गेनिक सब्सटेंस कहां से लाएंगे, वो जो डेड बॉडीज होगी या जो डेड मटेरियल्स होंगे वहां से लाएंगे, और उसे किस में कन्वर्ट कर देंगे, इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स में, Nutrient Cycle मैनेज करेंगे, उन्हें अपन क्या कहते हैं, डीकंपोजर्स कहते हैं। फंगाई, बैक्टीरिया, ये इन सब में आते हैं।
इन सब के बारे में स्पेशली बायोटिक कंपोनेंट के बारे में अपन डिटेल में किसमें देखेंगे जब अपना Food Chain टॉपिक आएगा। और एबायोटिक कंपोनेंट के बारे में अपन चैप्टर नंबर 13 में देखते हैं अच्छे से कि ये ये फैक्टर क्या होते हैं। नेक्स्ट है Ecosystem अ फंक्शनल यूनिट। तो देखो जब एबायोटिक और बायोटिक ये दोनों जो कंपोनेंट है जब एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करेंगे तो बहुत सारे प्रोसेस होंगे, बहुत सारे फंक्शंस होंगे, उनको अपन को देखना है। जैसे ऑटोट्रॉप्स है, जब उसके ऊपर सनलाइट गिरती है तो वो क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं और फूड बनाते हैं। तो उन दोनों के इंटरेक्शन से एक काम हो रहा है जिसे क्या कहेंगे, productivity, क्योंकि वो क्या बना रहे हैं, फूड बना रहे हैं। फिर वो प्रोड्यूसर वाला जो फूड है वो जब कंज्यूमर प्रोड्यूसर के इंटरेक्शन में आएगा, उसके पास में आएगा, तो वो उसे कंज्यूम करेगा, तो वो फूड उसमें चला जाएगा। फिर प्राइमरी कंज्यूमर से सेकेंडरी, सेकेंडरी से टर्सरी, इसे कहते हैं Energy Flow. क्या कहेंगे, Energy Flow. तो पहला Ecosystem का फंक्शन क्या हो गया, productivity. दूसरा क्या हो गया, Energy Flow. तीसरा होगा decomposition. जब ये दोनों मतलब डेड हो जाएँगे तो डीकंपोजर आकर उनका क्या करते हैं, decomposition करते हैं। और फोर्थ है Nutrient Cycle. ये चारों टॉपिक अपन को इस चैप्टर में डिटेल में अच्छे से समझना है। जब वन बाय वन ये सारे हो जाएँगे और एक और टॉपिक है Ecological Succession, तो ये अपना चैप्टर भी कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो क्या लिखा हुआ है कि Ecosystem एक फंक्शनल यूनिट के फॉर्म में चार फंक्शन परफॉर्म करता है और these function occur due to interaction of abiotic and biotic component. मतलब एबायोटिक और बायोटिक कंपोनेंट के बीच में इंटरेक्शन की वजह से ये क्या होता है, फंक्शन परफॉर्म होते हैं। ठीक है, तो एक बार आप ये नोट कर लीजिए, फिर अपन चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहला फंक्शन लेते हैं अपन Ecosystem का, जो कि क्या है, productivity. तो सबसे पहले देखते हैं productivity क्या है। तो देखो यहां दो टर्म होती है, एक है प्रोडक्शन और एक है productivity. प्रोडक्शन का मतलब कितना बायोमास, और productivity का क्या मतलब होगा, rate of formation of biomass. ठीक है, तो productivity क्या होती है, rate of biomass production at any trophic level, चाहे वो प्राइम, अ, मतलब चाहे वो अपने प्रोड्यूसर बनाए, चाहे वो कंज्यूमर बनाए, कोई भी कितना बायोमास बनाता है उसकी जो रेट होगी उसे अपन क्या कहेंगे, productivity. और इसकी यूनिट क्या होती है, देखो या तो अपन बायोमास को मास के फॉर्म में मेजर कर सकते हैं, ऐसे केस में उसकी यूनिट हो जाएगी ग्राम, और उसे एक यूनिट एरिया में चेक करते हैं, इसलिए मीटर स्क्वायर किसकी यूनिट होती है, एरिया की, तो क्या हो जाएगा ग्राम मीटर की पावर माइनस टू। और एक यूनिट टाइम में चेक करते हैं, रेट तो ऐसे ही निकालेंगे तो टाइम की यूनिट यहां क्या लेंगे, ईयर, तो क्या हो जाएगी ग्राम पर मीटर स्क्वायर ईयर। ठीक है, ये किसकी यूनिट हो जाएगी, productivity की। या फिर बायोमास की जगह अपन एनर्जी भी इस्तेमाल कर सकते हैं कि कितनी एनर्जी प्रोड्यूस कर रहा है, ऐसे केस में ग्राम की जगह किलो कैलोरी वर्ड का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसका मतलब productivity जो है वो दो तरीके से कैलकुलेट की जा सकती है, बायोमास के हिसाब से और एनर्जी के हिसाब से।
अब सबसे पहले लेते हैं प्राइमरी Productivity. तो देखो प्राइमरी Productivity समझने से पहले अगेन पहले प्राइमरी प्रोडक्शन देखते हैं। तो the amount of biomass और organic matter produce per unit area in a given time. Upon unit time में नहीं निकाल रहे और टाइम पीरियड में निकाल रहे हैं। तो the amount of biomass और organic matter produce per unit area over a time period by plant during photosynthesis. Primary productivity कौन से लेवल पे चेक की जाती है? प्रोड्यूसर से की जाती है। बोले तो जो फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म जो है वो कितना बायोमास एक यूनिट एरिया में एक गिवन टाइम पीरियड में बनाते हैं, उसे अपन क्या कहते हैं? प्राइमरी प्रोडक्शन कहते हैं। और इसकी यूनिट क्या होगी? ग्राम पर मीटर स्क्वायर या किलो कैलोरी पर मीटर स्क्वायर। और इसी प्राइमरी प्रोडक्शन की अगर रेट निकाले, इसका मतलब अपन टाइम से भी डिवाइड कर दें, यूनिट एरिया के साथ साथ यूनिट टाइम भी ले ले, तो वो क्या कहलाएगी? Primary productivity. The rate of primary production is called primary productivity. अगर आप प्राइमरी Productivity की ये डेफिनेशन लिखना चाहते हो तो पहले आपको प्राइमरी प्रोडक्शन की भी डेफिनेशन लिखनी पड़ेगी, ठीक है, और ये यूनिट हो जाएगी। अब प्राइमरी Productivity जो है वो दो तरीके से निकाली जा सकती है। एक ग्रा-, अ, ग्रॉस प्राइमरी Productivity जिसे जीपीपी कहेंगे, और एक नेट प्राइमरी Productivity जिसे एनपीपी कहेंगे। देखो ये ग्रॉस और नेट वर्ड जो है आप इनकम से अच्छे से समझ सकते हैं। जैसे सपोज करो कि एक पर्सन जो है वो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज पर मंथ का अर्न करता है, ठीक है, और मान लो कि फिफ्टीन थाउजेंड, पंद्रह हजार वो एक्सपेंसेज है उसके, वो खर्च कर देता है, तो वो मतलब कितनी इनकम उसकी एक्चुअल इनकम क्या है? थर्टी फाइव थाउजेंड। क्यों? क्योंकि फिफ्टी थाउजेंड आए तो थे लेकिन उसमें से पंद्रह हजार तो उसने खर्च कर दिए। तो अगर मैं ग्रॉस इनकम की बात करता हूं तो वो, वो होगी जो एक्चुअल में मतलब टोटल कमाता है। टोटल कितनी कमाता है? फिफ्टी थाउजेंड, वो उसकी ग्रॉस इनकम होगी। और उसमें से एक्सपेंसेज निकालने के बाद जो पीछे बच जाएगी वो उसकी नेट इनकम होगी। ठीक ऐसे कैसे प्लांट टोटल कितनी Productivity करते हैं वो ग्रॉस Productivity कहलाएगी। उसमें से कुछ वो खुद इस्तेमाल कर लेंगे रेस्पिरेशन में, एनर्जी प्रोडक्शन में, जो पीछे बचेगा वो नेट Productivity कहलाएगा, नेट प्राइमरी Productivity कहलाएगा। तो ग्रॉस प्राइमरी Productivity क्या होती है? It is the rate of production of organic matter during photosynthesis. और नेट कैसे निकालेंगे? ग्रॉस प्राइमरी Productivity में से क्या माइनस कर देंगे? आर माइनस कर देंगे। आर बेसिकली किसको डिनोट कर रहा है? रेस्पिरेशन को। यहां पीछे जो बचेगी वो क्या होगी? नेट प्राइमरी Productivity होगी। और नेट प्राइमरी Productivity अगले लेवल के लिए बोले तो कंज्यूमर्स के लिए अवेलेबल होती है। ग्रॉस वाली अवेलेबल नहीं होगी, क्योंकि ग्रॉस में से कुछ तो वो खुद इस्तेमाल कर लेगा, जो पीछे बचेगा वो अगले लेवल या कंज्यूमर के लिए अवेलेबल होगी। तो अगर आपको पूछे कि कौन सी प्राइमरी Productivity कंज्यूमर्स या डीकंपोजर के लिए अवेलेबल होती है, तो वो कौन सी होगी? नेट प्राइमरी Productivity होगी, ना कि ग्रॉस वाली। ठीक है, अब प्राइमरी Productivity से रिलेटेड कुछ और टर्म देखते हैं, फिर अपन सेकेंडरी Productivity पे जाएंगे। पहला है कि प्राइमरी Productivity को कौन-कौन अफेक्ट करता है। तो वो जो प्रोड्यूसर है वो किस हैबिटेट में रह रहे हैं, एक्वेटिक है, टेरिस्ट्रियल है, एक्वेटिक में भी कहां पर है, सरफेस पे है, डीप ओशन में, तो वो हैबिटेट जो है वो पहला फैक्टर होगा जो क्या करेगा, Productivity को क्या करेगा, अफेक्ट करेगा। दूसरा है एनवायरमेंटल फैक्टर। एनवायरमेंटल फैक्टर में क्या आ जाएंगे सारे, मतलब जैसा कि वहां वाटर की क्वालिटी कैसी है, रेनफॉल कितना हो रहा है, सॉइल कैसी है, टेम्परेचर कैसा है, वो एनवायरमेंटल फैक्टर्स में आ जाएंगे। तीसरा है अवेलेबिलिटी ऑफ न्यूट्रिएंट्स, अगर सॉइल में न्यूट्रिएंट्स कितने अवेलेबल है उस पर Productivity डिपेंड करेगी। और लास्ट है फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी, अलग-अलग प्लांट की फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी अलग-अलग होती है, जिसकी ज्यादा होगी वो प्राइमरी Productivity ज्यादा करेंगे। तो ये चार फैक्टर जो है वो प्राइमरी Productivity को अफेक्ट करते हैं। नेक्स्ट है, अपनी बुक में दे रखा है कि ओशियन की प्राइमरी Productivity जो है वो लैंड Ecosystem से काफी कम होती है, क्यों, कारण बताओ। और पहले तो ये क्वेश्चन क्यों बना उसको समझते हैं। तो ये तो क्वेश्चन का कारण है कि अपनी बुक में एक डेटा दे रखा है कि टोटल प्राइमरी Productivity पूरे बायोस्फीयर की करीब 170 बिलियन टन, वो भी ड्राई वेट में, मतलब 170 बिलियन टन जो है वो प्राइमरी Productivity है पूरे बायोस्फीयर की एक साल की। उसमें से ओशियन जो है वो 55 बिलियन टन बनाता है और 115 बिलियन टन प्राइमरी Productivity किसकी है, लैंड की। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि पूरे बायोस्फीयर या पूरी अर्थ का अपन देखें तो 70% जो हिस्सा है वो तो ओशियन कवर करते हैं। इसका मतलब सनलाइट ज्यादा कहां गिरेगी, ओशियन पे गिर रही है। तो 70% एरिया ओशियन का है, लेकिन फिर भी प्राइमरी Productivity कितनी है, 55 बिलियन टन। और लैंड कितना एरिया कवर करता है, 30%, लेकिन उसकी Productivity कितनी है, 115 बिलियन टन। इसका मतलब लैंड का जो एरिया है वो ओशियन के कंपेयर में ऑलमोस्ट हाफ जितना है और Productivity उससे भी डबल है। तो ऐसा क्यों, तो उसका कारण देखना है। तो रीजन ऑफ लो Productivity, किसकी लो Productivity, ओशियन में लो Productivity क्यों है? तो पहला है लिमिटेशन ऑफ लाइट और लो लाइट पेनिट्रेशन। देखो ओशियन की सरफेस पे तो मतलब कोई प्रोड्यूसर होते नहीं, वो अंदर होते हैं। तो जब लाइट ओशियन के ऊपर गिरेगी तो उसके बाद लाइट को उस प्रोड्यूसर तक पहुंचना पड़ेगा और वहां तक पहुंचते पहुंचते काफी लाइट जो होती है वो क्या होती है, एनवायरमेंट में रिलीज हो जाती है।
और यही वजह है कि कम लाइट अवेलेबल होती है किसके पास में, एक्वेटिक या ओशियन के जो प्रोड्यूसर है उनके पास, और इसी वजह से उनकी Productivity कम होती है। सेकंड है न्यूट्रिशन जो होते हैं वो भी डेप्थ के साथ में क्या होते जाते हैं, कम होते जाते हैं, तो न्यूट्रिशन भी कम अवेलेबल होंगे। तीसरा है टेरेस्ट्रियल प्लांट जो होते हैं उनकी फोटोसिंथेटिक एबिलिटी जो होती है एक्वेटिक प्लांट के कंपेयर में ज्यादा होती है, तो ये भी एक कारण है कि उनकी फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी भी कम है। और लास्ट है कि लोअर स्ट्रेटिफिकेशन, कि एक्वेटिक या ओशियन के केस में स्ट्रेटिफिकेशन कम होता है। अब ये स्ट्रेटिफिकेशन क्या होता है उसे अभी अपन समझते हैं, और सेकेंडरी Productivity क्या होगी उसे भी अपन अपन देखते हैं। तो ये चार वजह से ओशियन की Productivity लैंड के कंपेयर में क्या होती है, कम। एक बार आप ये नोट कर लीजिए, फिर अपन आगे बढ़ाते हैं चैप्टर को। तो नेक्स्ट टॉपिक अपन लेते हैं स्ट्रेटिफिकेशन क्या होता है। तो देखो स्ट्रेटिफिकेशन क्या होता है, vertical distribution of different species occupying different level is called stratification. इसका क्या मतलब है, पहले अपन को वर्टिकल डायरेक्शन में बहुत सारे लेयर्स या लेवल बना देने और हर लेवल पर कितना, कितने नंबर ऑफ स्पेसीज है उसे अपन क्या कहेंगे, स्ट्रेटिफिकेशन। जैसे कि इस डायग्राम को अपन समझे तो ये एक कोई जगह थी जहां पर जितने भी प्लांट है उनको अपन देख पा रहे हैं। तो सबसे नीचे जो होंगे ग्रासेज होगी, उससे लंबी हाइट पर कौन होंगे, श्रब्स, और उससे लंबी हाइट पे कौन होंगे, ट्री। तो अगर मैं लेवल बना दूं तो ये पहला लेवल जिसपे सिर्फ हर्ब्स और ग्रास आएगी, और ये मैं लेवल किस डायरेक्शन में जा रहा हूं, वर्टिकल डायरेक्शन में, इसलिए वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन। उसके बाद सेकंड लेयर पे देखो अपन को श्रब्स दिखेंगे, लेकिन हर्ब्स इस हाइट में कोई दिखेगा ही नहीं, लेकिन ट्री दिखेगा। और सबसे ऊपर वाली लेयर में जाऊंगा तो मुझे क्या दिखेगा, ट्री भी दिखेगा। तो वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन, पहले लेयर पे ये, दूसरे लेयर पे ये, तीसरे लेयर पे ये, तो ये वर्टिकल जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा उसे अपन क्या कहते हैं, स्ट्रेटिफिकेशन। स्ट्रेटिफिकेशन ही क्यों कहा, क्योंकि ये लेयर है, लेयर को क्या कहते हैं, स्ट्रेटिफाइड। तो ये पहली लेयर पे, दूसरी लेयर पे, तीसरी लेयर पे, और ये लेयर कौन सी डायरेक्शन में, वर्टिकल डायरेक्शन में, इसे क्या कहते हैं, स्ट्रेटिफिकेशन। अक्सर लैंड पर ऐसा वर्टिकल स्ट्रेटिफिकेशन या वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिलता है। एक्वेटिक प्लांट या एक्वेटिक जो Ecosystem होते हैं जैसे ओशियन वगैरह में, उसमें ऐसा स्ट्रेटिफिकेशन या तो देखने को नहीं मिलता या फिर कम देखने को मिलता है। यही वजह है कि ओशियन की Productivity क्या होती है, कम होती है। आगे बढ़ते हैं और लेते हैं अपन सेकेंडरी Productivity के बारे में। तो देखो सेकेंडरी Productivity को समझने से पहले एक बार वापस देखते हैं कि जो प्रोड्यूसर जो थे उनके अंदर जो बायोमास के प्रोडक्शन की जो रेट थी वो बेसिकली प्राइमरी Productivity थी, और वो भी कौन सी Productivity थी, ग्रॉस प्राइमरी Productivity थी। इसमें से ये कुछ रेस्पिरेशन के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं, फिर जो पीछे बचेगा जीपीपी में से आर माइनस करने के बाद जो बचेगा उसे क्या कहेंगे, एनपीपी। और ये नेट प्राइमरी Productivity ही एक्चुअल में अवेलेबल बायोमास है, किसके लिए, कंजप्शन के लिए।
तो net primary productivity is the available biomass for the consumption to heterotrophs. Heterotrophs में कौन आते हैं? कंज्यूमर और डिकम्पोजर। जब ये consumer in net primary productivity को कंज्यूम करते हैं, इनके बायोमास को कंज्यूम करते हैं, तो वो अपने अंदर भी नया बायोमास बनाते हैं। इसकी प्रोडक्शन की रेट जो होती है वो सेकेंडरी productivity कहलाती है। देखो सेकेंडरी productivity की वजह से, जैसे प्राइमरी productivity किसके अंदर थी? अपने प्रोड्यूसर के अंदर, उसमें जो बायोमास बना उसकी वजह से इसे कौन कंज्यूम कर रहा है? प्राइमरी कंज्यूमर कंज्यूम कर रहा है। लेकिन प्राइमरी कंज्यूमर को कोई सेकेंडरी कंज्यूमर क्यों खा रहा है? क्योंकि उसके अंदर भी कोई बायोमास है। तो बेसिकली वो जो बायोमास के प्रोडक्शन की रेट है किसी कंज्यूमर के अंदर, वो क्या कहलाएगी? सेकेंडरी productivity कहलाएगी। क्योंकि कंज्यूमर जो है वो खुद फूड बना नहीं रहे, वो किसी फूड को कंज्यूम करके वापस फूड बना रहे, इसलिए यहाँ पर अपन दो दो टर्म नहीं करेंगे, नेट और ग्रॉस, ठीक है। अब देखो कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट है जो अपनी बुक में नहीं दे रखा, आप याद करना चाहें तो कर सकते हैं। अगर आपको कभी कोई पूछे मैक्सिमम प्राइमरी productivity किसकी होती है तो कोरल रीफ्स की। अगर ये ऑप्शन में नहीं हो तो आप ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर उसके बाद में temperate forest, sugar cane, grassland, ये सब होते हैं। और उससे भी कम productivity जो होती है वो किसकी होती है? डेजर्ट और आर्कटिक टुंड्रा की होती है। अगर सबसे कम productivity के बारे में पूछे तो वो कौन सी होगी? आर्कटिक टुंड्रा वाले एरिया में होगी। अगर वो ऑप्शन में नहीं और डेजर्ट ऑप्शन में है तो अपन क्या चूज करेंगे? डेजर्ट चूज करेंगे। तो अगर आपको कोई पूछे कि सबसे ज्यादा productivity, प्राइमरी productivity किस मतलब जगह की होती है तो कोरल रीफ्स की। अगर वो ऑप्शन में नहीं है तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, और सबसे कम पूछे तो डेजर्ट, अगर, अ, आर्कटिक टुंड्रा भी ऑप्शन में है तो उसे अपन चूज करेंगे, ठीक है। ये अपने एक्स्ट्रा है, आप लर्न करना चाहे तो करें, ना करना चाहे तो ना करें, ठीक है।
तो सेकंड अपन इकोलॉजिकल फंक्शन या Ecosystem का फंक्शन समझते हैं, जो कि बेसिकली क्या है? Decomposition. तो देखो प्राइमरी productivity, फिर अपने सेकेंडरी productivity, इन दोनों ही तरह की productivity से बायोमास जो है वो प्रोड्यूसर या कंज्यूमर के अंदर क्या होता है? इकट्ठा हो जाता है। अब इसके बाद में दो टॉपिक बनते हैं productivity के बाद में, एक तो Energy Flow, इसका मतलब कि जो प्रोड्यूसर में बायोमास बना है वो फिर किसमें गया? प्राइमरी कंज्यूमर में, प्राइमरी से सेकेंडरी में, सेकेंडरी से टर्सरी में, तो ये एक एनर्जी का फ्लो बन गया। और या फिर उनके डिग्रेडेशन से वो चीज एनर्जी किसमें देंगे? डिकम्पोजर में। तो एक तो टॉपिक हो गया अपना Energy Flow. एक जो प्रोड्यूसर है, जो कंज्यूमर है, उनकी डेड बॉडीज में जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस इकट्ठा हो गया उसे वापस इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में कन्वर्ट भी करवाना है ताकि वो साइक्लिंग चलती रहे। तो ये जो टॉपिक है वो कहलाता है Decomposition. तो अपन पहले उसको देखते हैं। तो Decomposition क्या होता है? Break down of complex organic matter. Complex organic matter का सिंपल इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में कन्वर्ट होना। अब कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक मैटर कहां से आएंगे?
डेड और डिकेड चीजों में से आएंगे, डेड सब्सटेंस में से आएंगे जो प्लांट और एनिमल्स का है, उनकी बॉडी में जो बायोमास इकट्ठा है वो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंस है, और उनके मरने के बाद उनकी बॉडी को डिग्रेड करके तोड़ के वापस इनऑर्गेनिक चीजें बना देना, वो क्या कहलाएगा? Decomposition कहलाएगा। देखो प्लांट जब फोटोसिंथेसिस करते हैं तो वो इनऑर्गेनिक चीजों का इस्तेमाल करते हैं और क्या बनाते हैं? ऑर्गेनिक सब्सटेंस बनाते हैं। ऐसे तो टाइम के साथ में नेचर में इनऑर्गेनिक चीजों की कमी हो जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं होता। जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस उन्होंने बनाए और जो उनका ऑर्गेनिक सब्सटेंस किसी कंज्यूमर ने कंज्यूम कर दिया है, उन दोनों की डेड बॉडी से Decomposition करवाकर वापस इनऑर्गेनिक सब्सटेंस क्या किया जाएगा? एनवायरनमेंट में रिलीज करवाया जाएगा। तो breakdown of complex organic matter into inorganic substance जैसे CO2, water, nutrients, उसे अपन क्या कहते हैं? Decomposition. ताकि CO2, water, nutrients वापस कौन कंज्यूम कर पाए या कौन यूटिलाइज कर पाए? प्रोड्यूसर यूटिलाइज कर पाए, ठीक है। अब नेक्स्ट जो टॉपिक है इसी Decomposition के अंदर जो हेडिंग है वो है अपना डेट्रिटस। तो it is a raw material for decomposition, मतलब Decomposition जिन चीजों के ऊपर होता है, अभी अपन बोल रहे हैं ना डेड सब्सटेंस, डेड सब्सटेंस, तो वही डेट्रिटस है। Which contain dead plant remains, या तो उसमें प्लांट के डेड रिमेन्स हो सकते हैं, मतलब कोई डेड प्लांट है या प्लांट का कोई टुकड़ा वुकड़ा है या कोई लीफ वगैरह है, बार्क वगैरह है, या फिर डेड रिमेन्स ऑफ एनिमल्स हो सकते हैं, डेड एनिमल और उनके रिमेन्स हो सकते हैं, या फिर उनके फीकल मैटर्स हो सकते हैं, उनकी एक्सक्रीटा वगैरह हो सकती है। तो ये सारी चीजें जिनके ऊपर Decomposition हो सकता है उसे अपन कहेंगे डेट्रिटस। तो अगर शॉर्ट में अपन कहें तो डेट्रिटस वो चीज है जिसके ऊपर क्या हो सकता है? Decomposition हो सकता है। अब अपन देखते हैं कि Decomposition के स्टेप क्या है। तो पांच स्टेप NCERT में दे रखे हैं, fragmentation, leaching, catabolism, humification and mineralisation. और पीछे से थोड़ा सा कंफ्यूजिंग सा हो जाता है, तो देखो इसको अच्छे से समझे आप। एक्चुअल में तीन स्टेप होते हैं जो साइमल्टेनियसली चलते हैं, एक साथ चलते हैं, फ्रेगमेंटेशन, लीचिंग और कैटाबॉलिज्म। और कैटाबॉलिज्म के एंड तक इनऑर्गेनिक सब्सटेंस बन जाते हैं। लेकिन इस Decomposition के दौरान दो और प्रोसेस होते हैं, ह्यूमिफिकेशन और मिनरलाइजेशन। कुछ बुक में ऐसा भी लिखा हुआ है कि कैटाबॉलिज्म के अंदर होते हैं ह्यूमिफिकेशन और मिनरलाइजेशन, लेकिन आपको यह समझना है कि Decomposition इन तीन स्टेप में हो जाता है और उसी के दौरान दो चीजें और होती है, ह्यूमिफिकेशन भी होता है, मिनरलाइजेशन भी होता है, ठीक है। तो अब एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले अपन देखते हैं फ्रेगमेंटेशन क्या होता है। तो फ्रेगमेंटेशन फर्स्ट स्टेप है। इसमें क्या करेंगे, डेट्रिटस जो है उसके छोटे-छोटे टुकड़े कर देंगे। डेट्रिटस क्या था, अपने कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड था, तो अभी टुकड़े हुए हैं तो अभी भी वो ऑर्गेनिक कंपाउंड ही है, कॉम्प्लेक्स ही है, बस उसके छोटे-छोटे टुकड़े हो गए हैं। तो process by which detritus broken down into smaller particle, और ये काम कौन करेंगे, डेट्रीवोर करेंगे, जैसे कि अर्थवॉर्म होता है, टर्माइट होती है, ये काम वो लोग करते हैं और इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, फ्रेगमेंटेशन।
जब इसके टुकड़े किए जाते हैं और उस समय जो इनऑर्गेनिक सब्सटेंस अगर थोड़ा बहुत कोई रिलीज हो जाए तो वो पानी के साथ सॉइल में बहुत डीप अंदर चला जाएगा। इस प्रोसेस को लीचिंग कहेंगे। The process by which water soluble inorganic nutrients, जो इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स हैं वो पानी के साथ सॉइल के बहुत अंदर की तरफ चले जाते हैं और फिर वो अनअवेलेबल सॉल्ट है, मतलब वहां से प्लांट यूटिलाइज नहीं कर पाएंगे। इस प्रोसेस को क्या कहेंगे? लीचिंग कहेंगे। कैटाबॉलिज्म क्या होता है कि जो ये फ्रेगमेंटेशन की वजह से जो बचा है पीछे, उसमें दो काम होंगे। पहले कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक से सिंपल ऑर्गेनिक बनेंगे और फिर सिंपल ऑर्गेनिक को सिंपल इनऑर्गेनिक में बदला जाएगा। बोले तो कैटाबॉलिज्म खत्म होते होते क्या बन जाएगा? सिंपल इनऑर्गेनिक सब्सटेंस बन जाएंगे। तो bacteria and fungal enzyme degrade detritus into simpler inorganic substance. NCERT की लाइन है, NCERT में डेफिनेशन में लिखा हुआ है कि कैटाबॉलिज्म सिंपल इनऑर्गेनिक सब्सटेंस बना देता है। इसका मतलब Decomposition तो कंप्लीट हो गया। फिर वो आगे के दो काम में क्या होगा, उसके लिए देखो दो लाइन ये भी NCERT से लिए, इसे अच्छे से समझे। पहले तो वो लिखा हुआ है कि ऑल अबाउ these step, बोले तो ये तीन स्टेप की बात कर रहे हैं, अकर साइमल्टेनियसली, मतलब डेट्रिटस के ऊपर ये तीनों चीजें एक साथ होती रहती है और इन तीन चीजों से आ, क्या हो जाएगा, Decomposition हो भी जाएगा। अब ड्यूरिंग this Decomposition, ये Decomposition जब हो रहा था, बेसिकली ये तीन प्रोसेस जब हो रहे थे, तो उस समय ह्यूमिफिकेशन और मिनरलाइजेशन होते हैं किसके अंदर, सॉइल के अंदर। तो पहले क्या होगा, फ्रेगमेंटेशन, लीचिंग और कैटाबॉलिज्म, ये तीनों एक साथ होंगे और इन तीनों प्रोसेस से क्या बन जाएगा, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस, बोले तो Decomposition हो गया। और जब ये प्रोसेस हो रहा था तो सॉइल के अंदर दो और प्रोसेस होंगे, एक ह्यूमिफिकेशन और एक मिनरलाइजेशन। उसमें क्या होता है अभी समझते हैं, पहले आप ये अच्छे से नोट कर लीजिए, ठीक है।
तो देखते हैं ह्यूमिफिकेशन और मिनरलाइजेशन क्या होते हैं। तो देखो Decomposition के तीन स्टेप हुए, फ्रेगमेंटेशन हुआ, लीचिंग हुआ, कैटाबॉलिज्म हुआ। और ये तीनों स्टेप जब हो रहे थे तो उस दौरान सॉइल के अंदर दो और प्रोसेस होंगे, ह्यूमिफिकेशन और मिनरलाइजेशन। ह्यूमिफिकेशन में क्या होगा कि जब Decomposition हो रहा था तो जो ऑर्गेनिक मटेरियल थे, जो थोड़े रजिस्ट थे माइक्रोबियल एक्शन से, मतलब जिनका आसानी से डिग्रेडेशन नहीं हो रहा था, वो ऑर्गेनिक मटेरियल एक डार्क कलर के सब्सटेंस के फॉर्म में सॉइल के ऊपर सबसे टॉप लेयर में, फर्टाइल लेयर में इकट्ठे हो जाते हैं। इस सब्सटेंस को तो कहेंगे ह्यूमस, और ह्यूमस का इकट्ठा होना क्या कहलाएगा, ह्यूमिफिकेशन। ह्यूमस में कौन से सब्सटेंस होते हैं, ऑर्गेनिक मटेरियल होते हैं। कौन से ऑर्गेनिक मटेरियल है जो आसानी से डिग्रेड नहीं हो रहे। इसका मतलब ह्यूमस क्या करता है, सॉइल में ऑर्गेनिक रिच सॉइल बनाता है। और क्योंकि ये अभी सॉइल की टॉप लेयर या फर्टाइल लेयर में, इसका मतलब यहां से प्लांट इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका मतलब ये एक तरह का गोडाउन जैसा हो गया, मतलब स्टोरेज हाउस जैसा हो गया, किसका, न्यूट्रिएंट्स का, ठीक है।
अब धीरे धीरे ही सही ये स्लो डिग्रेड होते हैं, लेकिन डिग्रेड तो होंगे। तो ह्यूमस जब और डिग्रेड होगी तो वो क्या बनाएगी, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस बनाएगी, और इस प्रोसेस को क्या कहेंगे, मिनरलाइजेशन, क्योंकि ह्यूमस के डिग्रेडेशन से जो इनऑर्गेनिक सब्सटेंस बनते हैं वो बेसिकली मिनरल ही होते हैं, तो इस प्रोसेस को मिनरलाइजेशन कहेंगे। तो ये अपना क्या था, Decomposition था। अब अपन इसको एक साइकिल के पैटर्न में समझते हैं, ठीक है। देखो ये एक ट्री है, ठीक है, और इससे एक लीफ जो है वो है, तो ये लीफ या तो कोई क्या करेगा, कंज्यूमर खा जाएगा और फिर वो उसमें Energy Flow होगा Food Web के अंदर, या फिर ये जो लीफ है इस ये डेड हो गई है तो इस पर डेट्रिटस वगैरह काम करेंगे और Decomposition साइकिल चलाएंगे, तो उसको अपन को समझना है। तो सबसे पहले ये डेड लीफ है, इसका मतलब ये क्या है, डेट्रिटस है। इस पे क्या हुआ, फ्रेगमेंटेशन हुआ, जिससे डेट्रीवोर ने इनको क्या किया, स्मॉलर पार्टिकल में क्या कर दिया, कन्वर्ट कर दिया। और इस दौरान जो इनऑर्गेनिक सब्सटेंस वाटर सॉल्यूबल थे उसकी वजह से लीचिंग हो गई होगी। इन टुकड़ों के ऊपर क्या होगा, कैटाबॉलिज्म होगा, और ये कैटाबॉलिज्म जो है वो डायरेक्ट इसके डेट्रिटस के ऊपर भी हो सकता है। ये जो डेट्रिटस है इसके ऊपर भी क्या हो सकता है, कैटाबॉलिज्म हो सकता है, ठीक है। अभी NCERT ने क्या लिखा था कि ये तीनों स्टेप साइमल्टेनियसली होते हैं। तो डेट्रिटस का डायरेक्ट कैटाबॉलिज्म हो सकता है, पहले फ्रेगमेंटेशन हुआ फिर कैटाबॉलिज्म हो सकता है। कैटाबॉलिज्म में क्या होगा कि जो डेट्रिटस है उसको सिंपल इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। अब जब ये तीनों प्रोसेस साइमल्टेनियसली चल रहे थे तो सॉइल के अंदर दो और प्रोसेस चल रहे थे। एक तो डार्क कलर का ह्यूमस बनेगा जो न्यूट्रिएंट्स का रिजर्व एरिया है, उसे अपन प्रोसेस को कहेंगे ह्यूमिफिकेशन। और फिर टाइम के साथ ह्यूमिफिकेशन की जो ह्यूमस है उसका और डिग्रेडेशन होगा और मिनरल्स रिलीज होंगे, जिसे क्या कहेंगे, मिनरलाइजेशन। और ये जो मिनरल्स और ऑर्गेनिक सब्सटेंस है ये वापस कौन इस्तेमाल कर सकता है, प्लांट। ये एक Decomposition साइकिल हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है फैक्टर अफेक्टिंग Decomposition, मतलब Decomposition को कौन-कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं। तो पहले है एनवायरमेंटल फैक्टर और दूसरे है कि डेट्रिटस का केमिकल कंपोजिशन क्या है। ये दो चीजें जो है डिसाइड करेगी कि Decomposition किस रेट से होगा। तो एनवायरमेंटल फैक्टर में आते हैं टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी और ऑक्सीजन। ये तीनों अगर ज़्यादा हो तो Decomposition ज़्यादा होता है। मतलब Decomposition ज़्यादा होने के लिए, ज़्यादा रेट से होने के लिए टेम्परेचर हाई होना चाहिए, ह्यूमिडिटी होनी चाहिए और ऑक्सीजन होनी चाहिए। अगर कम टेम्परेचर है, ह्यूमिडिटी कम है, एनएरोबिक कंडीशन है तो पूरा Decomposition नहीं होगा और सिर्फ ऑर्गेनिक सब्सटेंस बन जाएंगे, ठीक है। तो वार्म, ह्यूमिड और एरोबिक कंडीशन जो है वो Decomposition को क्या करती है, फेवर करती है। लो टेम्परेचर और एनएरोबिक कंडीशन होगी तो स्लो Decomposition होगा, इससे ऑर्गेनिक मटेरियल इकट्ठे होने लगेंगे किसके अंदर, सॉइल के अंदर, ठीक है।
एक है केमिकल कंपोजिशन ऑफ डेट्रिटस, मतलब जिस चीज को अपन तोड़ रहे हैं, Decomposition करा रहे हैं, उस वो किस चीज का बना है उसके ऊपर भी Decomposition की रेट डिपेंड करेगी। अगर डेट्रिटस में लाइक लिग्निन है, काइटिन है, तो फिर इनका Decomposition बहुत स्लो स्पीड से होगा। लेकिन अगर डेट्रिटस में नाइट्रोजन रिच कंपाउंड है जैसे प्रोटीन वगैरह, या फिर वाटर सॉल्यूबल सब्सटेंस है जैसे शुगर वगैरह, तो फिर उनका Decomposition क्या होगा, जल्दी जल्दी होगा। ठीक है, तो ये सब था अपने किसके बारे में, Decomposition के बारे में।
तो Ecosystem के फंक्शन में अपन ने सबसे पहला फंक्शन किया Productivity, फिर अपन Decomposition कर चुके हैं। अब अपन देखेंगे Energy Flow. तो Energy Flow समझने से पहले अपन ये देखते हैं कि एनर्जी का सोर्स कौन है। तो NCERT लिखती है कि sun is the only source of energy for all ecosystem on earth. Earth पे जितने भी Ecosystem है सबके लिए सिर्फ एक ही सोर्स ऑफ एनर्जी है, वो क्या है, सन खुद। लेकिन एक एक्सेप्शन लिखती है, कौन सा, डीप सी हाइड्रोथर्मल Ecosystem, जिसमें बेसिकली उसमें भी सन ही है, लेकिन बेसिकली क्या होता है कि जो सनलाइट गिरती है उसकी वजह से पानी वगैरह गर्म हो जाता है, फिर वो जो हीट एनर्जी होती है उसका इस्तेमाल करके वो क्या कर सकते हैं, फूड बना सकते हैं। तो इस एक केस में वो अपन हाइड्रोथर्मल एनर्जी अपन मान सकते हैं कि क्या है, कि एनर्जी का सोर्स है, लेकिन बाकी सब में सन ही एक मतलब क्या होता है, सोर्स ऑफ एनर्जी होता है। अब जितनी सोलर रेडिएशन गिरती है उस सोलर रेडिएशन का सिर्फ 50% जो है वो उस 50% में प्लांट फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। मतलब जितनी सोलर रेडिएशन आती है उसका सिर्फ 50% ऐसा है जिसमें प्लांट फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं, उन्हें एब्जॉर्ब किया जा सकता है। करते कितनी है वो अलग चीज है, किया जा सकता है। इस 50% को कहते हैं P A R, photosynthetic active radiation. फिर इस पी ए आर का भी 2 से 10% जो है वो प्लांट एक्चुअल में एब्जॉर्ब कर पाते हैं। ठीक है, तो टोटल का 50% पी ए आर होता है और पी ए आर का भी 2 से 10% प्लांट क्या कर पाते हैं, एक्चुअल में क्या कर पाते हैं, यूटिलाइज कर पाते हैं। Solar energy captured by plant flow through different organism. अब जो ये एनर्जी है वो ही एनर्जी सब में जाएगी, लेकिन कैसे जाएगी, प्लांट इस एनर्जी का इस्तेमाल करके खुद के अंदर बायोमास बनाएँगे, फिर उस बायोमास को कंज्यूमर कंज्यूम करेंगे और प्लांट और कंज्यूमर की डेड बॉडी से डीकंपोजर एनर्जी लाएँगे। तो solar energy captured by plant flow through different organism, it is known as energy flow. Energy flow जो होती है Ecosystem में वो थर्मोडायनेमिक्स के दोनों लॉ फॉलो करती है, फर्स्ट और सेकंड लॉ। ठीक है, तो फर्स्ट लॉ आप जानते हो, इसे इनडायरेक्टली अपन ऐसे कहते हैं कि टोटल एनर्जी वो की वो ही रहती है, बस एनर्जी की एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म हो सकती है। तो यहाँ पर भी यही हो रहा है, एनर्जी ऑफ सनलाइट जो हो रहा है उसे अपन फूड में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो फूड भी एक तरह की एनर्जी का फॉर्म है, तो एक एनर्जी की फॉर्म दूसरे एनर्जी की फॉर्म में कन्वर्ट हो रही है। हाँ, साथ में कुछ अमाउंट हीट में भी रिलीज होता है जब रेस्पिरेशन वगैरह करते हैं तो।
सेकेंड लॉ अगर आपने पढ़ा है केमिस्ट्री में तो ऐसे होता है कि एंट्रोपी जो होती है वो बढ़ती जा रही है। अब एंट्रोपी बेसिकली डिसऑर्डरनेस को कहते हैं। तो जैसे जैसे एक मतलब लेवल से दूसरे लेवल में फूड ट्रांसफर होगा, कंज्यूम किया जाएगा, तो रेस्पिरेशन में एनर्जी लॉस होती रहेगी, इससे रैंडमनेस बढ़ती है, एंट्रोपी बढ़ती है। तो NCERT लिखती है कि ecosystem need a constant supply of energy, उन्हें लगातार सप्लाई चाहिए एनर्जी की ताकि उस लॉस को क्या कर सके, ओवरकम कर सके। To synthesize the molecule they require और to counteract the universal tendency towards the increasing disorderness. Disorderness का यहां मतलब क्या है, वो लॉस जो हो रहा है एनर्जी का, उसको काउंटर करने के लिए कांस्टेंट सप्लाई चाहिए एनर्जी की। तो इनडायरेक्टली शॉर्ट में अपन देखें तो दोनों लॉ जो है वो इकोलॉजी के Ecosystem के Energy Flow पर एप्लीकेबल होते हैं। देखो वैसे भी जो थर्मोडायनेमिक्स के लॉ है वो सब जगह अवेलेबल होते हैं, मतलब एप्लीकेबल होते हैं, तो यहाँ पर भी होंगे क्योंकि ये भी एक तरह के क्या है, केमिकल प्रोसेस ही है। अब Energy Flow जो होता है वो दो तरीके से अपन समझ सकते हैं, Food Chain के फॉर्म में और Food Web के फॉर्म में। Food Chain जो है अपन दो तरह की समझेंगे, ग्रेजिंग Food Chain और डेट्रिटस Food Chain, ठीक है।
तो अभी अपन ने देखा था कि जो Energy Flow जो होती है उसको अपन दो तरीके से समझ सकते हैं, Food Chain और Food Web. पहले अपन देखते हैं Food Chain. इसको समझने से पहले ये देखते हैं, देखो ये सन है और सन से जो लाइट आती है उसको जो इस्तेमाल करके फूड बनाते हैं उन्हें क्या कहते हैं, प्रोड्यूसर। तो autotrophs produce food using sunlight, इन्हें अपन प्रोड्यूसर कहेंगे। कौन-कौन से प्रोड्यूसर हो सकते हैं, प्लांट्स हो सकते हैं जिसमें हर्ब्स, श्रब्स और ट्री आते हैं, एल्गी हो सकती है, फाइटोप्लैंक्टन हो सकते हैं, ठीक है। फिर इन प्रोड्यूसर को कंज्यूम करने वाले जो भी होंगे उन्हें कंज्यूमर कहेंगे। अब जो इन्हें डायरेक्टली कंज्यूम कर रहे हैं उन्हें प्राइमरी कंज्यूमर, प्राइमरी कंज्यूमर को जो कंज्यूम कर रहा है सेकेंडरी कंज्यूमर, सेकेंडरी को जो कंज्यूम कर रहा है टर्सरी कंज्यूमर। अब क्योंकि प्राइमरी कंज्यूमर प्रोड्यूसर को कंज्यूम कर रहा है, इसका मतलब वो हर्बीवोर होगा। सेकेंडरी और टर्सरी कंज्यूमर जो है वो ऊपर वाले कंज्यूमर को कंज्यूम कर रहे हैं, इसका मतलब वो कार्निवोर होंगे। ये पहले कार्निवोर, ये दूसरे कार्निवोर। तो कंज्यूमर क्या होते हैं, all organism which depends directly और indirectly on plant for their food need, उन्हें अपन कंज्यूमर कहेंगे। प्राइमरी कौन से होते हैं, कंज्यूमर, अ, जो प्रोड्यूसर को कंज्यूम करते हैं, ये सारे हर्बीवोर्स होंगे। अपनी बुक में कुछ लाइन लिखी हुई है तो अपन वो, वो देख लेते हैं। कंज्यूमर वैसे तो बहुत सारे प्राइमरी कंज्यूमर हो सकते हैं, इंसेक्ट प्राइमरी कंज्यूमर्स में आते हैं, कुछ बर्ड्स प्राइमरी कंज्यूमर्स में आते हैं, बहुत सारे मैमल्स प्राइमरी कंज्यूमर में आते हैं। बुक में NCERT में लिखा हुआ है कि, अ, जो एक्वेटिक सिस्टम होता है उसमें मॉलस्क का बहुत सारे होते हैं जो प्राइमरी कंज्यूमर के फॉर्म में आ सकते हैं।
नेक्स्ट है सेकेंडरी कंज्यूमर। जो प्राइमरी कंज्यूमर को खाए उन्हें सेकेंडरी कंज्यूमर कहते हैं। ये एक तरह के कार्निवोर होंगे। ये पहले कार्निवोर है इसलिए प्राइमरी कार्निवोर। पहले बोले तो Food Chain में इनसे पहले तो कोई कार्निवोर है नहीं, क्योंकि ये तो हर्बीवोर्स है। फिर टर्सरी कंज्यूमर या टॉप कंज्यूमर वो होते हैं जो सेकेंडरी कंज्यूमर को कंज्यूम करते हैं और इन ये इन कार्निवोर्स को खा सकते हैं। तो प्राइमरी कार्निवोर वो होते हैं जो हर्बीवोर को खाते हैं, सेकेंडरी कार्निवोर वो होते हैं जो हर्बीवोर को तो खा ही सकते हैं पर प्राइमरी कार्निवोर को भी खा सकते हैं, इसलिए इन्हें टॉप कार्निवोर्स कहते हैं। इसके अलावा अपने एक अपन और लिख सकते हैं, कौन लिख सकते हैं, डीकम्पोजर, थर्ड हेडिंग डाल के डीकम्पोजर भी लिख सकते हैं, जो भी क्या होता है नेचर में होता है, ठीक है, बायोटिक कंपोनेंट में आते हैं, वो अपन अपन समझ चुके हैं decomposition में, इसलिए मैंने यहाँ लिखे नहीं। अब मेरी बात ध्यान से सुनना कि ये जो सिक्वेंशियल रिलेशनशिप है इसमें हर एक का मैं एक एक एग्जाम्पल लिखूं तो एक ऐसे चेन लाइक स्ट्रक्चर बन जाएगी। ये याद रखना, हर एक का मुझे सिर्फ एक ही एग्जाम्पल लिखना है, तो मेरे पास जो चेन बन जाएगी और उस चेन को मैं Food Chain कहूँगा। क्या कहूँगा? Food Chain. और ये Food Chain क्या बताएगी कि इसको किसने कंज्यूम किया, फिर इसको किसने कंज्यूम किया, फिर इसको किसने कंज्यूम किया, ठीक है। तो अब Food Chain is a sequential linear relationship of one organism consuming the other. It indicates who eats whom in a ecosystem, कि एक Ecosystem में कौन किसको कंज्यूम करता है। बस इतना ही याद रखना है। Food Chain में ये जो लाइन है इसमें हर एक का एक एक एग्जाम्पल लिखना है, तो उसे Food Chain कहेंगे। एक्चुअल में आप सब जानते हैं कि जैसे मान लो ये एक प्रोड्यूसर है तो इसे कोई एक ऑर्गेनिज्म नहीं खाता, एक से ज़्यादा ऑर्गेनिज्म खाता है। और जरूरी थोड़ी ये एक ही प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर भी अलग-अलग तरह के हो सकते हैं। ये वाला इसको भी कंज्यूम करता है, इसको भी कंज्यूम करता है, मतलब यहाँ जो ऑर्गेनिज्म है वो इस प्रोड्यूसर को भी कंज्यूम करता है, इसको भी। अब यहाँ जो ऑर्गेनिज्म है उसको जरूरी नहीं है एक ही ऑर्गेनिज्म का है, उसको एक से ज़्यादा ऑर्गेनिज्म कंज्यूम कर सकते हैं। इस वाले को भी हो सकता है इसने कंज्यूम किया हो, इस वाले को भी हो सकता है इसने कंज्यूम किया हो। तो ऐसे पूरा एक नेट लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है जिसे Food Web कहते हैं। तो एक्चुअल जो रिप्रेजेंटेशन है वो Food Web बताता है, लेकिन समझने के लिए अपन एक एक एग्जाम्पल लिखकर अगर समझे तो उसे अपन क्या कहेंगे, Food Chain. तो पहले अपन Food Chain पे फोकस करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ Food Chain. तो देखो Food Chain जो होती है वो दो तरह की हो सकती है, ग्रेजिंग Food Chain और डेट्रिटस Food Chain. देखो ग्रेजिंग Food Chain जो होती है वो प्रोड्यूसर से स्टार्ट होती है। कहाँ से स्टार्ट होती है? प्रोड्यूसर से। और डेट्रिटस Food Chain जो होती है वो डेट्रिटस से स्टार्ट होगी, बोले तो डेड मटेरियल से स्टार्ट होगी, ठीक है। तो अगर Food Chain में पहला जो कंपोनेंट है वो प्रोड्यूसर है तो फिर उसे अपन ग्रेजिंग Food Chain कहेंगे, और पहला जो कंपोनेंट है जो एनर्जी का सोर्स है वो डेड मटेरियल्स है तो उसे डेट्रिटस Food Chain कहेंगे। तो ग्रेजिंग Food Chain क्या होती है? सिंपल Food Chain जनरली यही होती है, that extend from producer to top consumer
और इसमें कोई डिकम्पोजर नहीं होते, उन्हें अपन ग्रेजिंग Food Chain कहते हैं। अब ग्रेजिंग Food Chain अगर लैंड पर हो रही है तो टेरिस्ट्रियल ग्रेजिंग Food Chain, और एक्वेटिक में हो रही है, पानी में हो रही है तो aquatic grazing Food Chain. Terrestrial वाली भी दो तरीके की, मतलब बहुत सारी हो सकती है, अपन दो एग्जाम्पल लिख रहे हैं। एक फॉरेस्ट Food Chain जिसमें एक प्लांट है, उसको कौन कंज्यूम कर रहा है, डियर, डियर को कौन कंज्यूम कर रहा है, लॉयन। एक अपन ग्रास लैंड का एग्जाम्पल ले लेते हैं, ग्रास है, ग्रास को कौन कंज्यूम कर रहा है, ग्रास हॉपर, फिर इसको कौन कंज्यूम कर रहा है, फ्रॉग, फिर इसको कौन कंज्यूम कर रहा है, स्नेक। तो ये हो जाएगा प्रोड्यूसर, ये प्राइमरी कंज्यूमर, ये सेकेंडरी कंज्यूमर, ये टर्सरी कंज्यूमर। इस केस में ये कौन हो जाएगा, प्रोड्यूसर, ये प्राइमरी कंज्यूमर, ये सेकेंडरी कंज्यूमर। लॉयन किसी अलग Food Chain में टर्सरी कंज्यूमर की जगह पर भी आ सकता है, ठीक है। एक्वेटिक Food Chain में देखें तो फाइटोप्लैंक्टन जो होते हैं वो फूड बनाते हैं, फिर उनको कौन कंज्यूम करते हैं, जू प्लैंक्टन, फिर उनको कौन कंज्यूम करते हैं, फिश, और फिर उनको फिश ईटिंग बर्ड्स जो होते हैं वो कंज्यूम कर लेते हैं। तो ये तो थी ग्रेजिंग Food Chain. अब वो Food Chain जो डेट्रिटस से स्टार्ट होती है उन्हें अपन क्या कहेंगे, डेट्रिटस Food Chain. तो डेड ऑर्गेनिक मैटर होंगे और उनको कौन कंज्यूम करेंगे, डीकम्पोजर। तो ये डेट्रिटस Food Chain हो जाएगी। अब देखो अपनी बुक में एक लाइन लिखी हुई है कि इन एक्वेटिक Ecosystem जीएफसी बोले तो grazing Food Chain is major conduit for the energy flow, और लैंड Ecosystem में कौन होती है, डीएफसी। इसको समझना ध्यान से। देखो टेरिस्ट्रियल Ecosystem में जो होता है वो क्या होता है, बायोमास प्रोडक्शन ज़्यादा होता है, ये अपन पहले पढ़ चुके हैं। तो प्रोड्यूसर जो होगा उसमें काफ़ी बायोमास है और वो सारा का सारा बायोमास प्राइमरी कंज्यूमर कंज्यूम नहीं कर पाएँगे, और फिर प्राइमरी कंज्यूमर में भी काफ़ी बायोमास आ जाएगा, सेकेंडरी में भी काफ़ी होगा, टर्सरी में भी काफ़ी होगा। अब काफ़ी बायोमास इन सब में है और वो सारा अभी एनर्जी में फ्लो नहीं हो रहा, तो इनमें एनर्जी का फ्लो मैन कौन कराएगा, डीकम्पोजर करवाएँगे। कौन करवाएँगे, डीकम्पोजर। जब इन सब की डेड बॉडी को डीकम्पोज करेंगे तो डीकम्पोजर करवाएँगे। तो जो मेन पाइपलाइन है, कंड्यूट का मतलब एक ट्रांसफर करने के लिए जो चीज होती है, पाइपलाइंस जो होती है, तो aquatic system sorry land ecosystem में जो मेन Energy Flow जो करवाता है वो डेट्रिटस Food Chain करवाती है। ग्रेजिंग Food Chain होती है लेकिन उसमें बायोमास इकट्ठा ज्यादा होता है, फ्लो कम होता है। तो जो एनर्जी का फ्लो मेन है वो ज्यादा कौन कराएगा, डेट्रिटस Food Chain कराएगी। जबकि एक्वेटिक Ecosystem में कौन कराएगी, ग्रेजिंग Food Chain खुद ही करवाएगी। क्यों करवाएगी, क्योंकि वहां इतना बायोमास प्रोडक्शन नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक है अपना Food Web. देखो Food Web क्या होता है कि natural interconnection of Food Chain makes Food Web, कि जो Food Chain है वो एक दूसरे से इंटरेक्ट हो जाती है, उसे अपन Food Web कहते हैं। देखो यहाँ पर एक Food Chain देखते हैं, ये ग्रास, ग्रास से ग्रास हॉपर, ग्रास हॉपर को किसने कंज्यूम किया, फ्रॉग, और फ्रॉग को किसने कंज्यूम किया, स्नेक। तो ये एक Food Chain है, ठीक है। और देखते हैं, देखो ये सीड थे, सीड को किसने कंज्यूम किया, रैट, रैट को किसने कंज्यूम कर लिया, ईगल, ये भी एक Food Chain है।
सीड को कंज्यूम किया रैट, रैट को कंज्यूम किया डॉग, डॉग को कंज्यूम कर लिया लॉयन, ये भी एक Food Chain है। ट्री, ट्री को कंज्यूम किया डियर, डियर को कंज्यूम कर लिया लॉयन ने, ये भी एक Food Chain है। और ट्री से डियर, डियर से टाइगर, ये भी एक Food Chain है, ठीक है। ये एक्वेटिक Food Chain हो गई। लेकिन ये सारी Food Chain अगर एक जगह पर होगी तो इंटरेक्ट भी होगी। कैसे? जैसे ग्रास को ग्रास हॉपर कंज्यूम करेगा और ग्रास हॉपर को कौन खाएगा? फ्रॉग। फ्रॉग को कौन खाएगा? स्नेक। लेकिन स्नेक सिर्फ फ्रॉग ही नहीं खाता, स्नेक रैट भी कंज्यूम कर सकता है। अब स्नेक को ईगल भी कंज्यूम कर सकता है, स्नेक को और कोई जानवर भी कंज्यूम कर सकता है, ठीक है। जैसे यहाँ रैट का एग्जाम्पल देखो, देखो रैट को डॉग भी कंज्यूम कर रहा है, ईगल भी कंज्यूम कर रहा है, स्नेक भी कंज्यूम कर रहा है। तो जनरली एक नेचुरल एनवायरनमेंट में एक ऑर्गेनिज्म को एक से ज़्यादा खाने वाले होते हैं और एक ऑर्गेनिज्म के पास भी ज़्यादा चॉइस होती है, वो भी एक से ज़्यादा चीज़ें कंज्यूम कर सकता है। तो Food Web show actual flow as in reality a single organism consume by more than one consumer. एक ऑर्गेनिज्म को एक से ज्यादा कंज्यूमर कंज्यूम करते हैं और उनको भी कंज्यूम करने वाले एक से ज्यादा हो सकते हैं। तो एक्चुअल में Food Chain नहीं होती, Food Web बनता है। Food Chain अपन क्यों पढ़ते हैं? ताकि अपन को एक रिलेशनशिप अच्छे से समझ में आए, ठीक है।
तो नेक्स्ट टर्म जो अपन को समझनी है वो है अपना ट्रॉफिक लेवल। तो ट्रॉफिक लेवल क्या है? Based on the source of their nutrition और food, organism occupy a specific place in Food Chain. मतलब कि एक पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म किस सोर्स से या किस तरीके से फूड ऑब्टेन करता है, उसके बेसिस पर हर ऑर्गेनिज्म को Food Chain में एक पोजीशन पे रख सकते हैं। वो जो न्यूट्रिशनल रोल या वो न्यूट्रिशनल लेवल जो होगा उसे अपन क्या कहेंगे? ट्रॉफिक लेवल कहेंगे। क्या कहेंगे? Trophic level. इसका क्या मतलब है? अगर कोई चीज जो है वो सनलाइट से एनर्जी इस्तेमाल करके न्यूट्रिशन बनाता है तो वो पहला ट्रॉफिक लेवल कहलाएगा। इसका मतलब प्रोड्यूसर जो है वो कौन से लेवल पे आएँगे? फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल पे आएँगे। वो ऑर्गेनिज्म जो प्रोड्यूसर को कंज्यूम करके अपना फूड लेते हैं वो सेकंड ट्रॉफिक लेवल पे आएँगे, और जो प्राइमरी कंज्यूमर को कंज्यूम करके खाएँगे उन्हें थर्ड ट्रॉफिक लेवल पे रखेंगे, जो इनको कंज्यूम करके खाएँगे उन्हें फोर्थ ट्रॉफिक लेवल में रखेंगे। एक ऑर्गेनिज्म का ट्रॉफिक लेवल चेंज भी हो सकता है। जैसे मान लो कि एक कोई ऑर्गेनिज्म है वो प्राइमरी कंज्यूमर को कंज्यूम कर रहा है, कार्निवोरस है, प्राइमरी कंज्यूमर को खा रहा है, तो इसका मतलब उसका ट्रॉफिक लेवल कौन सा हो गया? Third trophic level. लेकिन उसी ऑर्गेनिज्म ने किसी और दिन किसी सेकेंडरी कंज्यूमर को कंज्यूम कर दिया, तो वो अब कौन सा ट्रॉफिक लेवल रखेगा? फोर्थ ट्रॉफिक लेवल रखेगा। तो एक ऑर्गेनिज्म का ट्रॉफिक लेवल चेंज हो सकता है, ठीक है, हमेशा हो जरूरी नहीं है लेकिन हो सकता है। तो based on the source of their nutrition of food, organism occupy a specific place in Food Chain. उस प्लेस, उस लेवल, उस न्यूट्रिशनल रोल को अपन क्या कहेंगे? ट्रॉफिक लेवल कहेंगे।
Organism at each trophic level depends on those at lower trophic level. जैसे प्राइमरी कंज्यूमर है, ये फूड के लिए किस पे डिपेंड करेगा, इस पर, सेकेंडरी कंज्यूमर इस पर, और टर्सरी इस पर। ये फोर्थ लेवल है, हाईएस्ट लेवल है, तो ये इसके नीचे वाले पे डिपेंड कर रहा है, ये इसके नीचे वाले पे डिपेंड कर रहा है, ये इसके नीचे वाले पर, ये तो अपना फूड खुद बनाते हैं। फिर है कि 10% लॉ, जब ये फूड एक दूसरे के अंदर कंज्यूम किए जाते हैं या एनर्जी ट्रांसफर होती है तो कुछ एनर्जी, कुछ क्या मेजोरिटी ऑफ एनर्जी जो है वो लॉस कर दी जाती है। मतलब जितनी एनर्जी प्रोड्यूसर में होगी वो सारी की सारी किसमें नहीं जाएगी, प्राइमरी कंज्यूमर में नहीं जाएगी। तो only 10% of energy is transfer to each trophic level from lower energy level. मतलब यहां जितनी एनर्जी है उसका सिर्फ 10% इसमें जाएगा, यहां पर जितनी एनर्जी है उसका 10% इसमें जाएगा, यहां पर जितनी एनर्जी है उसका 10% इसमें जाएगा। तो यहां मान लेते हैं 100 जूल एनर्जी है तो उसका 10% बोले तो 10 जूल प्राइमरी कंज्यूमर में गया, उसका भी 10% बोले तो 1 जूल है जो सेकेंडरी कंज्यूमर में गया, उसका भी 10% टर्सरी कंज्यूमर में गया। तो टर्सरी कंज्यूमर तक आते आते एनर्जी काफी कम हो जाएगी, और इतनी कम हो जाएगी कि अगर इसको कोई कंज्यूम करे तो उसमें एनर्जी नहीं के बराबर जाएगी। यही वजह है कि एक Food Chain में जनरली 1 2 3 4 या तो 3 ट्रॉफिक लेवल होते हैं या 4 ट्रॉफिक लेवल होते हैं। तो देखो क्या लिखा है कि only 10% of energy transfer to each trophic level from lower trophic level, the amount of energy decrease at successive trophic level. धीरे धीरे वो क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। Due to 10%, only 3 to 4 trophic level present in any food chain because very little amount of energy available after 4 trophic level. 4 trophic level के बाद में इतनी कम एनर्जी बचेगी, वो 10% 10% रहते रहते कि अगला जो है उसको क्या मिलेगा कंज्यूम करने का। नेक्स्ट है स्टैंडिंग क्रॉप क्या होती है, तो इससे पहले अपन समझते हैं। जैसे सपोज करो कि ये अपने तीन लेयर है, अ, लेवल है ट्रॉफिक लेवल, ये फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल, ये सेकंड और ये थर्ड। ये फर्स्ट पे मैंने प्रोड्यूसर लिखे हैं बहुत सारे, सेकंड पर ये मैंने प्राइमरी कंज्यूमर और थर्ड ट्रॉफिक लेवल पे जो है सेकेंडरी कंज्यूमर रखे, ठीक है। तो ये किसी जगह पर ये पहला ट्रॉफिक लेवल है और इसमें बहुत सारे तरह के क्या है प्रोड्यूसर्स है। तो ये बहुत सारे प्रोड्यूसर पहले ट्रॉफिक लेवल पर ही है, ये सब मिलकर जितना बायोमास बनाएंगे उसको मैं कहूंगा स्टैंडिंग क्रॉप। क्या कहूंगा, standing crop. Total biomass of this trophic level at a particular time, वो इस ट्रॉफिक लेवल का क्या कहलाएगा, स्टैंडिंग क्रॉप कहलाएगा। इसका मतलब स्टैंडिंग क्रॉप की डेफिनेशन क्या लिख सकते हैं, टोटल बायोमास या mass of living material at each trophic level at a particular time, उसे क्या कहेंगे, स्टैंडिंग क्रॉप। या टोटल का मतलब किसी एक की वजह से नहीं, किसी एक लेवल पर जितने भी जन हैं वो सब मिलकर जो बनाएंगे वो उस लेवल का क्या कहलाएगा, स्टैंडिंग क्रॉप कहलाएगा। जैसे मान लो ये सेकंड ट्रॉफिक लेवल है, इस पे इंसेक्ट भी बायोमास बना रहा है, काउ भी बना रही है, डियर भी बना रहा है। तो खाली इंसेक्ट का जो है उसे स्टैंडिंग क्रॉप नहीं कह रहे, इस जगह पर ये तीनों है तो इन तीनों से जो टोटल बायोमास प्रोडक्शन होगा वो सेकंड ट्रॉफिक लेवल का क्या कहलाएगा, स्टैंडिंग क्रॉप कहलाएगा। इन सबसे होगा जो फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल का स्टैंडिंग क्रॉप कहलाएगा। इन सबसे जो होगा वो second trophic level, sorry third trophic level का स्टैंडिंग क्रॉप कहलाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है Ecological Pyramid. देखो पिरामिड आप सब जानते हैं क्या होता है, एक तरह का ऐसा स्ट्रक्चर होता है जिसका क्या होता है, एक बेस होता है और ऊपर पॉइंटेड एरिया होता है। अब ध्यान से सुनना, मेरे को क्या करना है कि Ecosystem की जो Food Chain वगैरह थी उसके तीन रिलेशन समझने हैं। किस में रिलेशन देखना है अपन को, आ, जो first second third fourth trophic level है, अब producer, primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer में रिलेशन देखने हैं। अब वो रिलेशन पहले किस किस के देखने हैं, या तो नंबर के, कि भाई प्रोड्यूसर के नंबर के कंपेयर में प्राइमरी कंज्यूमर कितने हैं, प्राइमरी के कंपेयर में सेकेंडरी कितने हैं, सेकेंडरी के कंपेयर में टर्सरी कितने हैं, या तो ये रिलेशन देखना है, या फिर मास का रिलेशन देखना है कि इनका मास कितना है, इनका मास कितना है, इनका मास कितना है, इनका मास कितना है, या एनर्जी का रिलेशन देखना है कि इसकी एनर्जी कितनी है, इनके पास एनर्जी कितनी है, इनके पास एनर्जी कितनी है, इनके पास एनर्जी कितनी है। तो पहले तो मैं क्या चेक करना चाहता हूं, एक इकोलॉजिकल सिस्टम में, Ecosystem में हर ट्रॉफिक लेवल के बीच में कोई रिलेशन देखना चाहता हूं। रिलेशन किस किस के होंगे, नंबर, मास, एनर्जी के। अब मैं करूंगा क्या, जैसे मान लो कि मैं नंबर का रिलेशन चेक कर रहा हूं, तो मान लो कि प्रोड्यूसर के नंबर है, उससे मैं उस नंबर को मैं क्या करता हूं, एक विड्थ से शो कर दूंगा। अब ये विड्थ ये बताएगी कि वो मास कितना है। अब प्राइमरी कंज्यूमर का जब मैं टोटल मास निकालूंगा, मतलब सेकंड ट्रॉफिक लेवल पे जितने भी प्राइमरी कंज्यूमर है उन सब का टोटल मास जो होगा वो क्या हो सकता है, दो केस ले लेते हैं, ये पहला बनाया था अपन ने, तो दो केस हो सकते हैं, या तो उनका मास इससे कम हो जाएगा या उनका मास इससे क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। फिर सेकेंडरी कंज्यूमर जो है थर्ड ट्रॉफिक लेवल पे जितने भी सेकेंडरी कंज्यूमर है उनका भी अपन मास चेक करेंगे। मान लो उनका मास कम आता है, इसका मतलब ये कम विड्थ का बनाऊंगा, उनका मास ज्यादा आता है तो मैं ज्यादा विड्थ का बना दूंगा। फिर टर्सरी कंज्यूमर का मास देखूंगा, तो अगर उनका मास कम आता है तो कम विड्थ का बनाऊंगा, ज्यादा आता है तो ज्यादा विड्थ का बनाऊंगा। अगर ऐसा करता हूं और मैं इसकी आउटलाइन बनाता हूं तो एक पिरामिड बन गया, ऐसा करता हूं तो अभी आउटलाइन बनाता हूं एक पिरामिड बन गया, ये सीधा बन गया, ये उल्टा बन गया। तो ये जो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन से पिरामिड बनता है उसे अपन क्या कहते हैं, Ecological Pyramid.
जो ये जो है Ecological Pyramid जो है वो एक तरह का क्या है, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, ये याद रखें। It is a graphical representation of relationship. और रिलेशनशिप किन किन के बीच में निकालना है, डिफरेंट ट्रॉफिक लेवल में निकालना है, और किन चीजों का, अ, रिलेशन निकालना है, नंबर, मास और एनर्जी। वापस रिपीट करते हैं, नंबर, मास और एनर्जी का रिलेशन देखना है, किसके बीच में देखना है, डिफरेंट ट्रॉफिक लेवल में देखना है, और वो रिलेशन को अपन ग्राफ से बनाएँगे। तो जो ग्राफ ऑब्टेन होगा, जो डायग्राम दिखेगा अपन को, वो अपना क्या कहलाएगा, Ecological Pyramid. पिरामिड ही क्यों कह रहे हैं, क्योंकि वो हमेशा या तो नीचे से ऊपर की तरफ पॉइंटेड हो जाएगा या ऊपर से नीचे की तरफ पॉइंटेड होगा। जैसे कि मान लो, और हाँ, बेस में हमेशा प्रोड्यूसर को रखेंगे, उसके ऊपर हर्बीवोर्स को, उसके ऊपर प्राइमरी कार्निवोरस को, उसके ऊपर सेकेंडरी कार्निवोरस, बोले तो primary consumer, secondary consumer, tertiary consumer. एक और चीज, यहां पर जितने होंगे वो सारे के सारे, वो फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल है, तो एक प्रोड्यूसर नहीं, सारे प्रोड्यूसर रखना है। यहां पर सेकंड ट्रॉफिक लेवल के जितने भी प्राइमरी कंज्यूमर है सब रखना है। या थर्ड ट्रॉफिक लेवल के, ये भी आप साइड में लिख लेना, थर्ड ट्रॉफिक लेवल के जितने भी सेकेंडरी कंज्यूमर है सब रखना है। या फोर्थ ट्रॉफिक लेवल के जितने भी टर्सरी कंज्यूमर है सब लेना है अपन को, चाहे उनका नंबर लेना है, चाहे उनकी एनर्जी लेनी है, चाहे उनका मास लेना है। बेस में हमेशा प्रोड्यूसर लेंगे, टॉप पर हमेशा टर्सरी कंज्यूमर या फोर्थ लेवल लेंगे। तो अगर मान लो कि कोई भी रिलेशन जो है वो प्रोड्यूसर का ज्यादा है तो उसको अपन ऐसे ब्रॉड बनाएँगे, और ऊपर की तरफ कम होता जाएगा तो विड्थ कम करते जाएँगे। तो ये एक पिरामिड बन गया, अपराइट पिरामिड। कोई भी ऐसी प्रॉपर्टी है जो प्रोड्यूसर की कम है और ऊपर की तरफ जाने पर बढ़ती जा रही है, तो ऐसा बन जाएगा, तो ये इन्वर्टेड पिरामिड हो जाएगा। इन्हें एल्टोनियन पिरामिड भी कहते हैं, किसको, Ecological Pyramid को, क्योंकि साइंटिस्ट के नाम पर ये है, ठीक है। तो there are three types of Ecological Pyramid. क्यों है थ्री टाइप के? डेफिनेशन में अपने लिखा था तीन चीजों का रिलेशन देखते हैं, नंबर, मास और एनर्जी का। तो Ecological Pyramid भी तीन तरह के हो जाएँगे, pyramid of number, pyramid of biomass, pyramid of energy. अब ये कैसे होते हैं, सीधे बनेंगे, उल्टे बनेंगे, तो वो सब अपन को समझना है। पहले आप ये नोट कर लीजिए, फिर अपन आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो एक एक करके अपन पिरामिड्स देखते हैं, Ecological Pyramid. सबसे पहले देखते हैं पिरामिड ऑफ नंबर। तो ये बेसिकली ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, किसके बीच में रिलेशनशिप देखेंगे, ट्रॉपिक लेवल में, लेकिन किस टर्म्स में देखेंगे, नंबर। मतलब अपन को प्रोड्यूसर के नंबर देखने हैं, प्राइमरी कंज्यूमर के नंबर देखने हैं, सेकेंडरी कंज्यूमर के नंबर देखने हैं, उस हिसाब से जो पिरामिड बनेगा वो पिरामिड ऑफ नंबर कहलाएगा। जनरली ये पिरामिड कैसा होता है, अपराइट, लेकिन कुछ केस में इन्वर्टेड भी हो सकता है। जैसे ग्रास लैंड है तो ग्रास जो है प्रोड्यूसर है उसके नंबर ज़्यादा ही होंगे, उसके ऊपर डिपेंड करने वाले के नंबर कम होंगे और धीरे-धीरे नंबर और कम होते जाएँगे।
लेकिन अगर एक ट्री Ecosystem या फॉरेस्ट Ecosystem देखें तो एक ट्री पर बहुत सारे प्राइमरी कंज्यूमर और उन प्राइमरी कंज्यूमर पर बहुत सारे सेकेंडरी कंज्यूमर, तो जो Ecosystem ऑफ ट्री जो है वो बेसिकली इन्वर्टेड पिरामिड देता है। आपको ये याद रखना है कि पिरामिड ऑफ नंबर का जो Ecological Pyramid है वो सीधा किस केस में होता है, उल्टा किस केस में होता है। तो अपराइट तो होता है ग्रासलैंड Ecosystem के केस में, और ट्री Ecosystem के, अ, ट्री Ecosystem के केस में कैसा होता है, अ, इन्वर्टेड होता है। पिरामिड ऑफ मास क्या होगा, सेम डेफिनेशन लिखनी है, बस इन टर्म्स ऑफ नंबर की जगह अपन को क्या कर देना, इन टर्म्स ऑफ मास कर देना। तो यहाँ पर producer, primary, secondary, tertiary consumer के अपन क्या देखेंगे, मास देखेंगे। तो एक टेरिस्ट्रियल Ecosystem जो होता है वो हमेशा सीधा पिरामिड देता है, क्योंकि जैसे ट्री है उनका मास ज़्यादा ही होगा, फिर उस पर कंज्यूम करने वाले प्राइमरी कंज्यूमर का कम होगा, तो कम होता जाएगा, तो ये सीधा पिरामिड बनेगा। लेकिन अगर एक्वेटिक सिस्टम की बात करूं तो वहां प्रोड्यूसर होते हैं फाइटोप्लैंक्टन। क्या होता है, फाइटोप्लैंक्टन। अब उनका मास कितना होगा, फिर उन पर जू प्लैंक्टन, फिर उन पर छोटी फिश, फिर बड़ी फिश, इसका मतलब धीरे धीरे मास क्या होता जाएगा, बढ़ता जाएगा। तो टेरिस्ट्रियल Ecosystem अक्सर कैसे होते हैं, सीधा पिरामिड ऑफ मास देते हैं, जबकि aquatic ecosystem inverted pyramid of mass देते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है pyramid of energy. Same definition रखनी है अपन को, जहाँ नंबर और मास लिखते थे वहाँ एनर्जी कर देना है। लेकिन इस केस में अलग क्या है, पिरामिड ऑफ एनर्जी जो होता है वो हमेशा हमेशा ही क्या होगा, अपराइट होगा, कभी भी वो इन्वर्टेड नहीं होगा। इसका क्या मतलब है कि प्रोड्यूसर से टर्सरी कंज्यूमर की तरफ जाते जाते हमेशा ही एनर्जी घटेगी। ऐसा क्यों, अपन पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि Energy Flow जो होता है वो टेन परसेंट रूल से होता है। अगर प्रोड्यूसर में हंड्रेड परसेंट है तो उससे प्राइमरी कंज्यूमर में इसका टेन परसेंट जाएगा, प्राइमरी में इसका टेन परसेंट, सेकेंडरी से टर्सरी में उसका भी टेन परसेंट। इसका मतलब टाइम के साथ धीरे धीरे जैसे जैसे ये Food Chain में आगे बढ़ेंगे, अपन ट्रॉफिक लेवल ऊपर की तरफ बढ़ेंगे, एनर्जी कम होती जाएगी, कम होती जाएगी, तो कैसा पिरामिड बनेगा, सीधा ही। तो पिरामिड ऑफ एनर्जी जो होता है वो हमेशा सीधा ही होता है। पिरामिड ऑफ मास और पिरामिड नंबर सीधे और उल्टे दोनों होते हैं, तो आपको उनके एग्जाम्पल याद रखने हैं। पिरामिड ऑफ एनर्जी जो होता है वो हमेशा सीधा होता है, इसका कारण भी पूछा जा सकता है। तो energy flow, uh, follow ten percent rule, it means energy decrease in successive level. तो ये अपने तीन Ecological Pyramid थे। अब बात उठती है कि ये Ecological Pyramid जो है इनकी क्या कोई लिमिटेशन है। तो पहली लिमिटेशन है कि ये जो है Food Chain के हिसाब से ड्रॉ किए जाते हैं, जबकि नेचर में क्या एग्जिस्ट करती है, Food Web. मतलब ये प्रोड्यूसर को ये प्राइमरी कंज्यूमर तो खाएगा, इस प्रोड्यूसर को कोई और भी खाएगा, तो ये तो अपन किसी दूसरे पिरामिड में चले जाएँगे। इस प्राइमरी कंज्यूमर को कोई और कंज्यूमर मतलब, अ, सेकेंडरी कंज्यूमर खा सकता है, ये कंज्यूमर एक से ज़्यादा होता है, तो जनरली जो होती है Food Web होती है। लेकिन जब Ecological Pyramid अपन बनाते हैं तो वो किसके हिसाब से बनाते हैं, ऐसे समझ के बनाते हैं कि क्या होगी, Food Chain.
एक जो Ecological Pyramid जो है तो वो सिर्फ ग्रेजिंग Food Chain के लिए बनते हैं। NCERT में लिखा हुआ है कि Ecological Pyramid में सेप्रोफाइट को इग्नोर किया गया है। क्या लिखा हुआ है उसमें कि सेप्रोफाइट जो है उसको इग्नोर किया गया है। अब सेप्रोफाइट किस Food Chain में होते हैं? डेट्रिटस Food Chain में। इसका क्या मतलब है, ये Ecological Pyramid किसके लिए नहीं बनाई है? डेट्रिटस Food Chain के लिए नहीं बनाई। नेचर में तो वो भी एग्जिस्ट करती है, तो उनके लिए Ecological Pyramid क्यों नहीं बनाई? ये लिमिटेशन है। एक, एक मेंबर जो होता है वो एक से ज्यादा ट्रॉफिक लेवल ऑक्यूपाई कर सकता है। जैसे मान लो कि ये प्रोड्यूसर है, इसको कंज्यूम करने वाला प्राइमरी कंज्यूमर था, और फिर प्राइमरी कंज्यूमर को लॉयन ने खा लिया, तो लॉयन कैसा कंज्यूमर हो गया? सेकेंडरी हो गया। अब सेम मैं वापस लेता हूँ, एक प्रोड्यूसर थे, उसको प्राइमरी कंज्यूमर ने खाया, प्राइमरी को सेकेंडरी ने खाया, फिर सेकेंडरी को लॉयन ने खा लिया, तो लॉयन कैसा हो गया? टर्सरी कंज्यूमर हो गया। इसका मतलब एक पर्टिकुलर कंज्यूमर एक से ज्यादा ट्रॉफिक लेवल पर हो सकता है। इस फैक्ट को भी Ecological Pyramid में क्या किया गया, इग्नोर किया गया। तो ये कुछ लिमिटेशन है, अगर एग्जाम में पूछे तो आप लिख सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट टॉपिक है Nutrient Cycle, और ये अपना लास्ट फंक्शन है। पहला था Productivity, दूसरा था Decomposition, तीसरा था Energy Flow, और लास्ट एंड फाइनल है Nutrient Cycle. तो ये बेसिकली क्या होता है कि जो बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट है Ecosystem, उनके बीच में न्यूट्रिशन का क्या चलेगा, एक साइकिल। इसका मतलब एबायोटिक कंपोनेंट से सर्टेन न्यूट्रिएंट्स किसमें जाएँगे, बायोटिक में, फिर बायोटिक से वापस किसमें चले जाएँगे, एबायोटिक में। तो ये एक सर्कल के फॉर्म में चल रहा है, इसलिए इसे साइकिल कह रहे हैं। किन का साइकिल है, न्यूट्रिएंट्स का, इसलिए इसे Nutrient Cycle कहते हैं। इसे बायो जियो केमिकल साइकिल भी कह सकते हैं, क्योंकि बायो का क्या मतलब होता है, लिविंग, बोले तो बायोटिक कंपोनेंट, और जियो का मतलब होता है रॉक, एयर, वाटर, बोले तो एबायोटिक कंपोनेंट। तो बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट के बीच में ये न्यूट्रिएंट का जो मूवमेंट है, जो साइकिल है, उसे Nutrient Cycle या बायो जियो केमिकल साइकिल कह सकते हैं। अब जो नेक्स्ट अपनी टर्म है इंपोर्टेंट, वो है अपनी स्टैंडिंग स्टेट। क्या है? स्टैंडिंग स्टेट। क्या होती है स्टैंडिंग स्टेट? किसी एक पर्टिकुलर टाइम पर सॉइल या वाटर, जनरली सॉइल में मेजर की जाती है, उसमें जो है कि न्यूट्रिएंट्स की अमाउंट कितनी है। कौन से न्यूट्रिएंट्स की बात चल रही है? Carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, calcium, ये जो मिनरल्स है, जो न्यूट्रिएंट्स है, किसी पर्टिकुलर टाइम पर सॉइल में कितने हैं, उसे अपन क्या कहेंगे, स्टैंडिंग स्टेट कहेंगे। तो the amount of nutrients present in soil और water at any given time is known as standing state. It varies in different kind of ecosystem. अलग-अलग Ecosystem में अलग-अलग होती है अमाउंट, और अलग-अलग टाइम पर भी अलग-अलग होती है, ठीक है, और सीजनल बेसिस पर भी चेंज होती है।
नेक्स्ट है रिजर्वोयर ऑफ न्यूट्रिएंट्स। देखो रिजर्वोयर क्या होता है कि जब अपन अभी Nutrient Cycle पढ़ेंगे तो एक ऐसी जगह होगी जहां न्यूट्रिएंट्स क्या रहते हैं, इकट्ठा रहते हैं, और वो जगह जो है वो मेंटेनेंस करने में भी मदद करेगी। कैसे? जैसे मान लो कि बाकी जगह पर न्यूट्रिएंट्स की कमी है तो उस जगह से वो न्यूट्रिएंट्स लिया जाएगा और वापस उसी जगह पर ज्यादा होने पर वापस क्या किया जाएगा, सबमिट भी किया जाएगा। तो it is a component of nutrient cycle where nutrients are stored. If imbalance occur, अगर कोई इंबैलेंस होता है, इंबैलेंस किस वजह से होता है, इनफ्लक्स मतलब वहां से न्यूट्रिएंट्स लेने की वजह से, इफ्लक्स मतलब वहां से न्यूट्रिएंट्स चला जाए इस वजह से। Then reservoir balance it, reservoir क्या करता है, उसे बैलेंस करने का काम करता है। जैसे अपन ऑक्सीजन है कहां से लेते हैं, एयर से लेते हैं, तो एयर क्या हो गया, रिजर्वोयर हो गया, ठीक है। तो रिजर्वोयर वो होता है। अब रिजर्वोयर के बेसिस पर जो Nutrient Cycle है वो दो तरह के हो सकते हैं। अगर जिन Nutrient Cycle को अपन स्टडी कर रहे हैं उसका रिजर्वोयर एटमॉस्फेयर है तो उसे अपन गैसियस साइकिल कहेंगे, और उसका रिजर्वोयर अर्थ की क्रस्ट है तो उसे अपन सेडिमेंट्री साइकिल कहेंगे, ठीक है। तो दो तरह के साइकिल अपन को करने। पहला है gaseous cycle. Reservoir of nutrients exist in atmosphere, ये कहां पर होगा, एटमॉस्फेयर में होगा। ऐसे साइकिल को या ऐसे Nutrient Cycle को, जियोकेमिकल साइकिल को गैसियस साइकिल कहेंगे, जिसमें नाइट्रोजन और कार्बन साइकिल इसमें ही आते हैं। अब नाइट्रोजन साइकिल जो होता है अपनी क्लास इलेवेंथ में, तो इस बार जो अपन है सिर्फ एक ही करेंगे, कौन सा, कार्बन साइकिल। अब कार्बन साइकिल जो होता है वो बेसिकली किस फॉर्म में चलता है, वो CO2 के साइकिल के फॉर्म में चलता है। किस फॉर्म में चलता है, CO2 के साइकिल के फॉर्म में चलता है, ठीक है। ये थोड़ा इधर कर देते हैं, ये ऊपर तो हेडिंग है, ठीक है, तो ये यहां पर कर देते हैं। हाँ, तो देखो एटमॉस्फेयर में क्या होगा, कार्बन जो है वो किस फॉर्म में, CO2 के फॉर्म में, ये अपना रिजर्वोयर होगा। यहां से ये देखो CO2 कहां चली जाती है, वाटर में भी चली जाती है, और यहां से ये CO2 जो है प्लांट क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस में, टेरिस्ट्रियल प्लांट फोटोसिंथेसिस करने में इस्तेमाल ले लेते हैं। तो ऊपर से नीचे आने का तरीका क्या होता है, प्लांट ही होता है, वो क्या करेंगे, फोटोसिंथेसिस में इस्तेमाल करेंगे। चाहे टेरिस्ट्रियल प्लांट है वो भी फोटोसिंथेसिस करेंगे, चाहे एक्वेटिक में भी फोटोसिंथेसिस भी हो सकता है। और कुछ एक्वेटिक एनिमल्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, CO2 से कैल्केरियस सेल लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। मोलस्का में आपने देखा होगा कैल्शियम कार्बोनेट की सेल होती है, तो वो बनाने के लिए भी CO2 का इस्तेमाल किया जाता है। तो इस तरीके से CO2 नीचे आ गई। अब एक्वेटिक है चाहे टेरिस्ट्रियल सिस्टम है, वहां से वो किसमें चली जाएगी, कंज्यूमर में। इधर भी देखो कंज्यूमर में चली गई। अब ये जब डीकंपोज होंगे तो ये कैल्केरियस सेडिमेंट्स बन जाएगी, और Decomposition की वजह से भी CO2 निकलती है जो वापस एनवायरनमेंट में रिलीज हो जाएगी। ठीक ऐसे कैसे यहां पर भी है, देखो प्रोड्यूसर और कंज्यूमर जो है उनकी जब डेथ होगी तो डेथ, डेथ से फॉसिल फ्यूल बन सकते हैं, और इन फॉसिल फ्यूल को जब कंबसन करवाएंगे, जलाएंगे तो वापस क्या बन जाएगी, CO2। या फिर जब इनका Decomposition होगा तो उसमें CO2 निकल जाएगी। या फिर प्रोड्यूसर और कंज्यूमर जब रेस्पिरेशन करते हैं तो रेस्पिरेशन में वो क्या बनाते हैं, CO2 बनाते हैं। तो ऊपर से नीचे आने का तरीका क्या हो सकता है, फोटोसिंथेसिस करने के लिए जो लेते हैं वो, और नीचे से ऊपर जाने का तरीका क्या हो सकता है, रेस्पिरेशन से वापस CO2 release हो सकती है, Decomposition से रिलीज हो सकती है, कंबसन से रिलीज हो सकती है, ठीक है। तो इस तरीके से अपना क्या चलता है, कार्बन साइकिल चलता है। एग्जाम में आएगा तो अपन को ये ड्रॉ करना है, ठीक है। इस तरफ हिस्सा ये एक्वेटिक का है और ये टेरिस्ट्रियल का है, ठीक है। कार्बन साइकिल के बारे में कुछ और पॉइंट भी दे रखे हैं, तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट को अपन छांट लेते हैं। पहला कि करीब 70% जो टोटल कार्बन है उसका जो प्रेजेंस है वो डिसॉल्व फॉर्म में कहां होती है, ओशियंस में होती है। हालांकि रिजर्वोयर इसका कौन सा कहलाएगा, एटमॉस्फेयर, क्योंकि वो जो लेना देना हो रहा है वो किसके थ्रू हो रहा है, गैसियस फॉर्म के थ्रू हो रहा है, इसलिए रिजर्वोयर क्या होगा, एटमॉस्फेयर। लेकिन जो 70% टोटल कार्बन है वो प्रेजेंट कहां पर है, ओशियन में डिसॉल्व फॉर्म में। एक 71%, सॉरी, एक 49% किसी भी ऑर्गेनिज्म का जो ड्राई वेट होता है वो किससे बना होता है, 49% कार्बन का बना होता है। देखो सबसे ज्यादा अपनी बॉडी किसकी बनी होती है, पानी की बनी होती है। अगर सेकंड नंबर पे देखें तो अपनी बॉडी में क्या ज्यादा होता है, अ, कार्बन ज्यादा होता है। और ड्राई वेट के हिसाब से देखें तो करीब 49% क्या होता है, कार्बन होता है। Four into ten raised to power thirteen kilogram of carbon fix की जाती है एनुअली बाय फोटोसिंथेसिस। देखो फिक्स करने का क्या मतलब है, देखो CO2 के फॉर्म में एटमॉस्फेयर में थी, अपन सबको कार्बन चाहिए, CO2 नहीं चाहिए, तो प्लांट उस CO2 को क्या करते हैं, ऑर्गेनिक फूड में कन्वर्ट करते हैं फोटोसिंथेसिस से, ताकि अपन को वो फूड कंजप्शन के लिए मिल जाए और अपने, अपने को क्या मिल जाए, कार्बन मिल जाए, ठीक है। तो अपन डायरेक्ट CO2 इस्तेमाल नहीं कर सकते थे, उसकी जगह अपन उसके कंपाउंड इस्तेमाल कर रहे हैं, इसलिए उसे CO2 fixation भी कह सकते हैं फोटोसिंथेसिस वाले हिस्से को। तो वो जो CO2 fix की जा रही है उसकी अमाउंट लिखा हुआ है फोर इंटू टेन की पावर थर्टीन किलोग्राम CO2 जो कार्बन जो है वो फिक्स की जाती है फोटोसिंथेसिस से एनुअली। अब चलता है sedimentary rock, sorry sedimentary cycle. Sedimentary cycle कौन से होते हैं, वो जिनका रिजर्वोयर कहाँ होता है, अर्थ की क्रस्ट पे होता है, ठीक है, उन्हें अपन क्या कहते हैं, सेडिमेंट्री साइकिल। सल्फर साइकिल और फास्फोरस साइकिल इसमें आते हैं। अपनी बुक में फास्फोरस साइकिल दे रखा है। पहले अपन देखते हैं फास्फोरस होता कहाँ कहाँ है। तो बायोलॉजिकल मेम्ब्रेन जो होती है, अपन पढ़ते हैं ना, लिपोप्रोटीन की मेम्ब्रेन होती है, तो उसमें क्या चाहिए होता है, फॉस्फोलिपिड होता है वो, तो फॉस्फोलिपिड के लिए फास्फोरस चाहिए होता है।
न्यूक्लिक एसिड बनाते समय भी न्यूक्लिक एसिड के तीन कंपोनेंट होते हैं, राइबोज शुगर होती है, डीऑक्सीराइबोज शुगर बोले तो पेंटोज शुगर होगी, उसके अलावा नाइट्रोजन बेस होंगे और उसके अलावा फॉस्फेट ग्रुप, तो उसमें भी फॉस्फोरस चाहिए होती है। सेलुलर एनर्जी का ट्रांसफर सिस्टम एटीपी, एनएडीपी, ये सब में भी फॉस्फोरस होती है। और कुछ एनिमल का सेल जो होता है, अपनी बोन और टीथ जो होती है वो भी फॉस्फोरस के क-, मतलब कंपाउंड से बनी होती है, तो इन जगह पर फॉस्फोरस होता है। अब फॉस्फोरस का रिजर्वोयर क्या होगा? एटमॉस्फेयर तो होगा नहीं, अर्थ की क्रस्ट होगी जिसे अपन ने रॉक लिख दिया। अब ये साइकिल कैसे चलेगा, एकदम सिंपल सा है। देखो रॉक है, उस पर वेदरिंग हुई। वेदरिंग क्या होता है? मिट्टी वगैरह सॉइल वगैरह बनने का, मतलब जो चट्टान या रॉक होती है उसके छोटे छोटे टुकड़े से पार्टिकल बनते हैं, सॉइल बनती है, उसको क्या कहते हैं? वेदरिंग। उससे सॉइल बन जाएगी। अब ये सॉइल जो होगी इसको कौन इस्तेमाल करेंगे? यहां से वो न्यूट्रिएंट्स कौन इस्तेमाल करेंगे? प्रोड्यूसर। तो ये अपटेक कहलाएगा। हालांकि इस सॉइल में से कुछ चीज रन ऑफ भी हो जाती है पानी के साथ, एयर के साथ, ठीक है। तो यहां से वो कहां चला गया? प्रोड्यूसर के पास। अब प्रोड्यूसर को कौन खाएंगे? कंज्यूमर। तो पहले रॉक से सॉइल में आया फॉस्फोरस, आयन के फॉर्म में आएगा, फिर वहां से वो प्रोड्यूसर के पास चला गया, प्रोड्यूसर से कंज्यूमर के पास, फिर कंज्यूमर की डेड बॉडी बोले तो डेट्रिटस, प्रोड्यूसर की डेड बॉडी बोले तो डेट्रिटस या उसकी बॉडी का कोई हिस्सा, उसका वापस Decomposition होगा, वापस किस में आ जाएगा? सॉइल में आ जाएगा। सॉइल से वही अपटेक हो जाएगा या रन ऑफ हो जाएगा। रन ऑफ होगा तो सॉइल में नीचे भी जा सकता है। नेक्स्ट है कार्बन साइकिल और फॉस्फोरस साइकिल में डिफरेंस क्या है। तो एक डिफरेंस तो यह ही है कि फॉस्फोरस साइकिल सेडिमेंट्री साइकिल है, कार्बन साइकिल जो है वो गैसियस साइकिल है। लेकिन इसके अलावा NCERT लिखती है कि दो की डिफरेंस है। ये दो पॉइंट NCERT में लिखे हुए हैं, फर्स्ट और सेकंड। पहला क्या लिखा हुआ है कि atmospheric input of phosphorus is smaller than carbon through rainfall. मतलब रेनफॉल का मतलब है कि एटमॉस्फेयर से, जैसे कार्बन आती है ना एटमॉस्फेयर से किस फॉर्म में आती है? CO2 के फॉर्म में। ऐसा फॉस्फोरस से, फॉस्फोरस एटमॉस्फेयर से नहीं आता, मतलब एटमॉस्फेयर के साथ लेना देना नहीं है। वो कहाँ होती है? अर्थ की क्रस्ट। अर्थ की क्रस्ट से किस में चला जाता है? ऑर्गेनिज्म में। ऑर्गेनिज्म से वापस कहाँ आ जाता है? अर्थ की क्रस्ट में। और सेकेंड पॉइंट भी यही है कि फॉस्फोरस जो है वो गैसियस एक्सचेंज से नहीं जाती। जैसे कार्बन कैसे जाती है? गैसियस एक्सचेंज से। एटमॉस्फेयर से प्लांट क्या लेते हैं? CO2। तो CO2 एक गैस है, गैस के थ्रू वो प्लांट में गई थी। वापस जब अपन रिलीज करते हैं तो रेस्पिरेशन में वापस अपन किस फॉर्म में रिलीज करते हैं? CO2 gas के फॉर्म में करते हैं। फॉस्फोरस के केस में ऐसा नहीं है। तो gaseous exchange of phosphorus between organism and environment are negligible, बिल्कुल नहीं है, ठीक है। और ये तो है ही है, फॉस्फोरस साइकिल सेडिमेंट्री साइकिल है और कार्बन कैसा साइकिल है? गैसियस साइकिल है। अब देखो ये होने के बाद अपना जो Productivity वाला केस था, वो Productivity क्या मतलब Ecosystem के जो फंक्शन थे वो चार हो गए। Productivity हो गया अपना, Decomposition हो गया, Nutrient Cycle हो गया, Energy Flow हो गया। अब अपने चैप्टर में दो टॉपिक रहते हैं। पहले अपन करेंगे क्या करेंगे, Ecological Succession, और फिर चैप्टर के सबसे लास्ट में एक छोटा सा टॉपिक है Ecological Service, उसे देखेंगे। पहले आप एक बार ये अच्छे से नोट कर लीजिए, फिर अपन चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं।
तो नेक्स्ट अपना टॉपिक है Ecological Succession. तो देखो Ecological Succession जो होता है वो बेसिकली कम्युनिटी लेवल पे क्या किया जाता है, डील किया जाता है, मतलब ये कम्युनिटी लेवल पर होने वाला प्रोसेस है। तो सबसे पहले अपन ये देख लेते हैं कम्युनिटी क्या होती है। तो ध्यान से सुनना, एक ही स्पीसीज के जो मेंबर होते हैं उनका ग्रुप पॉपुलेशन कहलाता है। क्या कहलाता है? पॉपुलेशन। एक किसी पर्टिकुलर जगह पर एक ही स्पीसीज के मेंबर का ग्रुप पॉपुलेशन कहलाता है, और किसी एक पर्टिकुलर जगह पर अलग-अलग स्पीसीज के मेंबर का कलेक्शन जो है वो कम्युनिटी कहलाता है, जिसमें एक से ज्यादा पॉपुलेशंस होगी, अलग-अलग पॉपुलेशन होगी, अलग-अलग स्पीसीज की पॉपुलेशन होगी। तो community is a group of different population of species in a ecosystem. Community is an ecosystem is not stable, वो स्टेबल नहीं होती, टाइम के साथ चेंज होती रहती है। It pass through many development stage, और ये जब बनती है एक स्टेबल कम्युनिटी, वो भी एकदम नहीं बन गई थी, पहले एक कोई चीज होगी, फिर उसकी जगह कोई दूसरा बनेगा, फिर तीसरा बनेगा, मतलब एक कम्युनिटी दूसरे कम्युनिटी से रिप्लेस होती जाएगी जब तक एक स्टेबल कम्युनिटी नहीं बनती। इसका मतलब एक डिफरेंट, एक डिफाइनाइट सीक्वेंस होगा, ठीक है, ऐसा सब होने का over a period of time. ये जो सीक्वेंस है, ये जो प्रोसेस है, वो ही सक्सेशन कहलाता है। अब इसकी डेफिनेशन क्या लिखेंगे? Ecological succession is change in composition of species in a community in a given area. एक किसी पर्टिकुलर एरिया पर कम्युनिटी का जो कंपोजिशन है वो टाइम के साथ जो चेंज होता है उसे Ecological Succession कहते हैं। अब चेंज कैसे? पहले एक कोई कम्युनिटी होगी, उसकी जगह उसकी जगह कोई दूसरी ले लेगी, फिर उसकी जगह कोई तीसरी ले लेगी, जब तक एक स्टेबल कम्युनिटी नहीं बनती। It is the gradual and sequential replacement, ये लगातार होता है, धीरे-धीरे होता है और सीक्वेंस के हिसाब से होता है, जिसमें रिप्लेसमेंट होगा एक कम्युनिटी का by other in an area over a period of time. एक किसी पर्टिकुलर एरिया में एक लंबे समय में क्या हुआ होगा, एक पर्टिकुलर कम्युनिटी होगी, फिर उसको रिप्लेस करके दूसरी कम्युनिटी आएगी, फिर उसको रिप्लेस करके तीसरी कम्युनिटी आएगी, और ऐसा सिक्वेंशियली चलता चलता एक स्टेबल कम्युनिटी बनेगी। ये पूरा प्रोसीजर, ये पूरा सीक्वेंस क्या कहलाएगा? Ecological Succession कहलाएगा। अगर अपन Ecological Succession की प्रॉपर्टी की बात करें तो पहला ये सिक्वेंशियल है, मतलब एक सीक्वेंस में होता है। मतलब पहले देखो जो कम्युनिटी होगी उससे जो रिप्लेस करने वाली दूसरी कम्युनिटी आएगी उसको पहली वाली रिप्लेस नहीं कर सकती। तो मतलब एक कम्युनिटी को जो बाद में कम्युनिटी है वो ज्यादा डेवलप, ज्यादा एडवांस, ज्यादा स्टेबल होगी, ठीक है, तब वो उसको क्या कर पा रही है, रिप्लेस कर पा रही है। तो एक सीक्वेंस में होगा, ग्रेजुअल चेंज है, लगातार धीरे धीरे होता रहता है। It is a predictable change, क्योंकि अपन को पता है कि बाद में कौन सी कम्युनिटी आने वाली है जो पहले के कंपेयर में स्टेबल होगी। The change during succession is parallel to change in environmental condition, मतलब जैसे जैसे इसमें चेंज होंगे उसके आसपास सराउंडिंग में भी चेंजेज होंगे, या सराउंडिंग में जो चेंजेज होंगे उससे आस-, इसमें भी चेंजेज होंगे, मतलब दोनों एक दूसरे के साथ साथ चलते हैं।
Less stable to more stable, यही चीज मैं बता रहा हूं कि जो पहली कम्युनिटी आएगी जिसे पायोनियर कहेंगे और जो लास्ट कम्युनिटी होगी जिसे क्लाइमैक्स कम्युनिटी कहेंगे, तो पायोनियर कम्युनिटी सबसे बेसिक होगी, उससे अगली जो कम्युनिटी आएगी वो उससे ज्यादा स्टेबल होगी और धीरे धीरे मोस्ट स्टेबल कम्युनिटी कौन सी होगी, जो सबसे लास्ट में होगी। Succession and evolution parallel at the time of evolution. जब स्टार्ट में वेरी फर्स्ट टाइम जब किसी जगह पर मतलब अर्थ पर जब लाइफ बन रही थी, मतलब इवोल्यूशन चल रहा था, उस समय सक्सेशन और इवोल्यूशन को अपन क्या मान सकते हैं, पैरेलल। देखो सक्सेशन तो अभी भी हो सकता है, जिसे अपन सेकेंडरी सक्सेशन कहते हैं, अभी अपन समझेंगे। और सक्सेशन होते समय ऐसा भी हो सकता है कि कोई स्पीसीज बाहर से आ जाए, इवोल्यूशन में वो पहली बार बनती है। तो वैसे देखें तो दोनों अलग-अलग होती है, लेकिन जब इवोल्यूशन हो रहा था उस समय सक्सेशन और इवोल्यूशन दोनों क्या चल रहे थे, पैरेलल चल रहे थे। नेक्स्ट है स्टेप इन सक्सेशन। देखो स्टेप अपनी बुक में दे नहीं रखे, लेकिन आप इन पांच पॉइंट को अच्छे से सुनना, मैं डिस्क्रिप्शन समझा रहा हूं, लिखवा नहीं रहा। सबसे पहले होता है न्यूडेशन। न्यूडेशन मतलब एक ऐसी जगह बनेगी जहां कुछ भी नहीं है। अब ये न्यूडेशन बाय डिफॉल्ट पहले से हो सकता है कि किसी जगह पर कभी कुछ था ही नहीं, या फिर जिसे अपन प्राइमरी सक्सेशन नाम से पढ़ेंगे अभी आप देखना, या फिर किसी जगह पर पहले से कोई कम्युनिटी थी और किसी नेचुरल मतलब डिजास्टर की वजह से वहां बिल्कुल हट गई, या किसी भी कारण से वहां बिल्कुल अब कुछ नहीं रहा, तो अभी वो खत्म हो जाना भी क्या कहलाएगा, न्यूडेशन। मतलब जब सक्सेशन होगा तो मुझे एक बेयर एरिया चाहिए जहां कुछ भी ना हो, तो वो पहले से हो सकता है या किसी प्रोसेस से बना हो सकता है, जो भी हो उसे अपन क्या कहेंगे, न्यूडेशन। फिर होगा इन्वेजन, फिर उस खाली जगह पर एक कम्युनिटी आएगी, पहली बार आएगी तो इन्वेड करना ही कहेंगे उसे, और वो पायोनियर कम्युनिटी कहलाएगी। क्या कहलाएगी, पायोनियर कम्युनिटी। फिर थोड़े दिन बाद में वहां दूसरी कम्युनिटी आएगी, उन दोनों के बीच में क्या होंगे, कंपटीशन होंगे, एक दूसरे के टूवर्ड्स में एक्शन होंगे जिसे को एक्शन कहेंगे, और इसमें जो ज्यादा फिट होगी वो रहेगी और कम वाली रिप्लेस हो जाएगी, यही तो करना था। फिर होगा रिएक्शन। रिएक्शन का क्या मतलब है, अच्छे से समझना। जब एक कम्युनिटी वहां पर इस जगह पर इन्वेड करती है तो उसकी वजह से उस पर्टिकुलर जगह पर कुछ चेंजेज आते हैं। जैसे मान लो कि एक जगह पर सिर्फ चट्टान थी और वहां पर पहली कम्युनिटी आती है लाइकन, तो लाइकन के रहने की वजह से वहां पर सॉइल बनना शुरू करेंगी, उसे अपन क्या कहेंगे, रिएक्शन। और फिर होगा स्टेबलाइजेशन, जिससे लास्ट धीरे धीरे रिप्लेस होते होते एक स्टेबल कम्युनिटी बनेगी। इस तरीके से सक्सेशन होते हैं। नेक्स्ट है सेरे। सेरे क्या होता है, the entire sequence of community that successively change during succession. मतलब सक्सेशन में जो एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी, जब तक स्टेबल नहीं बनती, वो पूरा सीक्वेंस जो है वो सेरे कहलाता है। और इसके अंदर जो स्टेजेज होगी वो कौन-कौन सी होगी उसे समझते हैं। जो सबसे पहले आएगी उसे पायोनियर कहेंगे, जो सबसे लास्ट में बनेगी वो क्लाइमैक्स कहलाएगी, और बीच में जितने भी स्टेज होती है इंटरमीडिएट स्टेज उसे क्या कहते हैं, सीरल स्टेज कहते हैं। अगर आप पूछे सीरल स्टेजेज क्या होता है तो वो सारी स्टेजेज
जो पायोनियर से, अ, कॉम-, अ, क्लाइमेक्स कम्युनिटी के बीच में बनती है सक्सेशन के दौरान, वो क्या कहलाती है? सीरल स्टेज कहलाती है। तो पायोनियर स्पीसीज क्या होती है? The species that invade a bare area, जहां कुछ नहीं था वहां इन्वेड। देखो सेकंड पॉइंट क्या था? इन्वेड। बेयर क्यों लिखा? क्योंकि पहले वहां न्यूडेशन होगा। तो बेयर एरिया पर बाहर से आने वाली स्पीसीज जो सबसे पहले आई थी उसे पायोनियर स्पीसीज कहेंगे। उसके बाद जो भी स्टेजेज होगी क्लाइमेक्स को छोड़कर वो सारी सीरियल स्टेज कहलाएगी। तो पहले एस वन, पहली सीरियल स्टेज, फिर दूसरी, फिर ऐसे बहुत सारी सीरियल स्टेज बनेगी और फाइनली जो स्टेबल कम्युनिटी होगी उसे क्लाइमेक्स कम्युनिटी कहेंगे। तो पहले क्या आया? पायोनियर, फिर S one, S two, S three ऐसे, और फिर सबसे लास्ट में, अ, क्या होगी? क्लाइमैक्स स्पीसीज या क्लाइमैक्स कम्युनिटी या क्लाइमैक्स स्टेज होगी। और ये पूरा सीक्वेंस क्या कहलाएगा? सीरे कहलाएगा। ठीक है, कोई तकलीफ नहीं, आप एक बार ये नोट कीजिए, फिर इस टॉपिक के बारे में और भी अच्छे से समझते हैं। नेक्स्ट देखो लेते हैं अपन सक्सेशन के टाइप। तो सक्सेशन जो होता है वो दो तरीके का होता है, प्राइमरी और सेकेंडरी। प्राइमरी क्या होता है? मान लो किसी एक जगह पर आज से पहले कभी कोई भी कम्युनिटी नहीं रहती थी, कोई पहले लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं थे, और उस खाली जगह पर पहली बार सक्सेशन होता है तो उसे प्राइमरी सक्सेशन कहते हैं। एकदम सिंपल। अब मान लो कि किसी जगह प्राइमरी सक्सेशन होने के बाद एक कम्युनिटी बन गई, स्टेबल कम्युनिटी भी बन गई, सब कुछ चल रहा था, फिर किसी वजह से वहां सब कुछ हटा दिया गया, मतलब न्यूडेशन हो गया। अब वहां पर सेकंड टाइम जो सक्सेशन होगा उसे अपन क्या कहेंगे? सेकेंडरी सक्सेशन। ठीक है, तो प्राइमरी सक्सेशन क्या होता है? When an ecological succession occur on a previously unoccupied site, मतलब जहां पर पहले कोई सक्सेशन नहीं हो रखा उस जगह पर पहली बार जब सक्सेशन होता है तो उसे क्या कहते हैं? प्राइमरी सक्सेशन कहते हैं। जैसे succession occur at newly cooled lava, या कोई बेयर रॉक है वहां चट्टान पर सक्सेशन हो रहा है, या फिर कोई नया नया एक्वेटिक सिस्टम बना है उसमें सक्सेशन हो रहा है, तो वो प्राइमरी सक्सेशन कहलाएगा। सेकेंडरी क्या होता है? When an ecological succession occur on a previously occupied site, कोई ऐसी जगह पर हो रहा है जहां पहले ऑक्यूप-, अ, ऑक्यूपाइड हो रखी थी, मतलब पहले सक्सेशन हो रखा था, तो अब वो उस साइट पर क्यों हो रहा है? क्योंकि वहां नेचुरल वेजिटेशन जो थी वो डिस्ट्रॉयड हो गई किसी भी कारण से, तो अब वापस सक्सेशन हो रहा है, तो इसको अपन क्या कहेंगे? Secondary succession. इसका क्या मतलब है? It is a subsequent succession after primary succession. Primary succession के बाद में अगर कोई सक्सेशन होता है तो उसे सेकेंडरी सक्सेशन कहेंगे। कहां कहां होगा? जैसे सक्सेशन एट एबंडेंट फार्मलैंड, कोई जहां पर खेतीबाड़ी होती थी किसी कारण से वहां खेतीबाड़ी छोड़ दी गई, तो पहले तो सक्सेशन हो ही गया था, अब खेतीबाड़ी छोड़ दी तो वहां पूरी बेयर लैंड हो गई वापस, मतलब सॉइल तो होगी लेकिन वहां कोई वेजिटेशन वगैरह नहीं है। अब बाद में कुछ सालों बाद में वहां कोई आकर वापस क्रॉप वगैरह लगाना स्टार्ट करता है तो ये सेकेंडरी सक्सेशन होगा।
कोई फॉरेस्ट लैंड थी उसको अपन ने कट कर दिया, मतलब डिफॉरेस्टेशन हो गया, अब उधर वापस फॉरेस्टेशन स्टार्ट हो रहा है तो वो भी क्या कहलाएगा, सेकेंडरी सक्सेशन कहलाएगा। Land that have been flooded, कोई जगह थी जहां पर फ्लड आने की वजह से सब कुछ खत्म हो गया, अब वहां पर वापस सक्सेशन हो रहा है तो वो भी सेकेंडरी सक्सेशन कहलाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, इन दोनों में से फास्ट कौन सा होता है? तो प्राइमरी सक्सेशन काफी स्लो होता है, क्योंकि प्राइमरी सक्सेशन होते समय सॉइल फॉर्मेशन भी होगा, वो पहली बार हो रहा है तो उससे पहले वहां पर सॉइल नहीं थी, तो धीरे धीरे सॉइल बनेगी, तो इस टाइम में काफी टाइम लग जाएगा, मतलब इस प्रोसेस में काफी टाइम लग जाएगा। लेकिन जब सेकेंडरी सक्सेशन होता है तो सेकेंडरी सक्सेशन जिस जगह हो रहा है वहां पर पहले कोई ऑक्यूपाइड साइट तो थी, मतलब पहले सक्सेशन हो रखा था, तो इस वजह से वहां पर पहले से सॉइल तो होगी, अब सिर्फ सक्सेशन वाला प्रोसेस करना है, तो ये फास्ट होता है। अगर आपको पूछे सेकेंडरी सक्सेशन फास्ट क्यों होता है, तो आंसर में लिखना है क्योंकि वहां पहले से फर्टाइल सॉइल है, कहां से आई, प्राइमरी सक्सेशन के दौरान बनी थी, यही वजह है इस बार सक्सेशन क्या होगा, फास्ट होगा। तो देखो यहाँ क्या लिखा हुआ है, it take thousand of years means it is very slow because in this case fertile जो सॉइल होगी वो क्रिएट की जाएगी। जबकि सेकेंडरी कैसा होता है, फास्ट होता है because site already has some soil और सेडिमेंटेशन, उसमें पहले से सॉइल वगैरह सब कुछ है, तो ये जल्दी हो जाएगा। अब सक्सेशन जो है प्लांट का किस जगह हो रहा है, किस हैबिटाट पे हो रहा है, उसके बेसिस पर सक्सेशन दो तरह के होते हैं। अगर पानी में हो रहा है, वेट एरिया में हो रहा है तो उसे हाइड्राक कहेंगे, और ड्राई एरिया में हो रहा है तो उसे जीराक कहेंगे। अब दोनों ही केस में हाइड्राक में क्या होता है, स्टार्टिंग में टू वेट कंडीशन होती है, मतलब बहुत ज्यादा पानी ही पानी है, और जीराक में क्या होगा, ट्रू ड्राई, मतलब बिल्कुल पानी नहीं है, ऐसी जगह। और दोनों ही सक्सेशन से जो फाइनल आउटपुट आता है दोनों में ही सेम है, मैजिक कंडीशन बन जाएगी, मतलब फॉरेस्ट जैसा बन जाएगा, मीजोफाइट्स लग जाएंगे, ठीक है, जहां पर मीडियम वाटर है। तो चाहे हाइड्राक हो रहा है तो भी क्लाइमेक्स कम्युनिटी सेम है, और जीराक हो रहा है तो भी क्लाइमेक्स कम, क्लाइमेक्स कम्युनिटी क्या है, सेम है। अब इनमें क्या स्टेप्स होते हैं वो अपन वन बाय वन देखते हैं, ठीक है, तो ये आप नोट कर लीजिए। नेक्स्ट देखो अपन देखते हैं कि हाइड्राक सक्सेशन कैसे होता है। तो पहले तो ये वो प्लांट सक्सेशन है जो वेट एरिया में, जहां पहले बहुत सारा पानी है वहां पर होता है। तो अपन को याद क्या करना है, स्टेजेज के नाम याद करने। तो सबसे पहली जो स्टेज आएगी वो पायोनियर स्टेज क्या होगी, फाइटोप्लैंक्टन। फिर उनको हटाकर जो रिप्लेस करके नई स्टेज आएगी वो होगी रूटेड सबमर्ज्ड प्लांट, फिर सबमर्ज फ्री फ्लोटिंग प्लांट, फिर रीड स्वैम प्लांट, फिर मास मेडो प्लांट, फिर स्क्रब स्टेज, और फिर सबसे लास्ट में क्या आएगा, फॉरेस्ट।
तो अपन को ये सीक्वेंस याद रखना है। इसमें ये पायोनियर स्टेज है, ये क्लाइमेक्स कम्युनिटी और ये बीच में सीरल स्टेज है। जैसे जैसे एक से दूसरे में जाएंगे क्या होता जाएगा, with each stage amount of water क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा वहां पर उस पर्टिकुलर एरिया में, और फर्टाइल सॉइल बढ़ती जाएगी, जिससे और स्टेबल कम्युनिटी वहां पर आकर क्या कर सके, सर्वाइव कर सके। Due to it water body जो थी वो किस में कन्वर्ट हो जाएगी, एक लैंड में, वो भी कैसे लैंड में, जहाँ बहुत सारे मीजोफाइट्स हैं। तो ये अपने हाइड्रार्क सक्सेशन है। अपन को कुछ नहीं, बस सीक्वेंस याद रखना। बुक में इसका डायग्रामेटिक भी दे रखा है, आप उसे समझ के देख सकते हैं कि कैसे कैसे धीरे धीरे पानी कम होता जाएगा, सॉइल बढ़ती जाएगी, लास्ट में फॉरेस्ट आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है अपने जीरार्क सक्सेशन। ये ऐसी जगह पर होगा जहां पानी बिल्कुल नहीं है, ड्राई एरिया है। तो ऐसे केस में जो सबसे पहले पायोनियर कम्युनिटी आएगी वो लाइकन होगी। लाइकन के पास क्या होते हैं, एसिड्स होते हैं, वो क्या करते हैं, रॉक को डिसॉल्व करते हैं, वेदरिंग प्रोसेस करेंगे और उसमें क्या बनाएंगे, सॉइल बनाएंगे। ये एक थोड़ा इसमें याद रखना है। फिर इसको रिप्लेस करने वाली जो स्टेज होगी ब्रायोफाइट्स होगी। ये उस छोटी सी अमाउंट ऑफ सॉइल की जो है, मतलब थोड़ी सी अमाउंट जो है सॉइल की, उसमें भी ब्रायोफाइट्स क्या कर सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं और उस सॉइल को होल्ड भी करेंगे। तो लाइकन को कौन रिप्लेस करेगा, ब्रायोफाइट्स। फिर ब्रायोफाइट्स को ऐसी ग्रास जो सीजनल होती है, मतलब वो ग्रो करेगी, फिर पेरिनियल ग्रास बनेगी, मतलब ये दोनों हर्ब्स हो गए, फिर वहाँ पर श्रब्स आएंगे और फिर लास्ट में क्लाइमेक्स कम्युनिटी क्या होगी, फॉरेस्ट। इस बार क्या होगा, with each stage amount of fertile soil बढ़ेगी और वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ेगी, जहाँ से वहाँ उस सॉइल में पानी और इकट्ठा रह सके। ड्यू टू it एक बेयर लैंड जहाँ पर पानी बिल्कुल भी नहीं था, वहाँ पर फॉरेस्ट बन जाएगा जिसमें पानी ठीक ठाक होता है सॉइल के अंदर। मैजिक कंडीशन या फिर मीजोफाइट्स जो होंगे वो यहाँ पर ग्रो करेंगे। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, चाहे हाइड्रार्क हो चाहे जीरार्क हो, स्टार्ट दोनों अलग-अलग जगह से होते हैं, दोनों की क्लाइमेक्स कम्युनिटी सेम होती है, मीजोफाइट्स या फॉरेस्ट बनते हैं, मैजिक कंडीशन आती है। ठीक है, तो अपन को हाइड्रार्क और जीरार्क के केस में ये जो सीरल स्टेजेज है, पायोनियर कम्युनिटी क्या है, क्लाइमेक्स कम्युनिटी क्या है, ये पूरा सेरे क्या है, ये जो पूरा सेरे दिख रहा है ये याद रखना है अपन को, कौन किसको रिप्लेस करता है। ठीक है,
तो आगे बढ़ते हैं और चैप्टर का सबसे लास्ट टॉपिक लेते हैं जो कि क्या है, Ecological Services. अब देखो सर्विस का क्या मतलब होता है, जब अपन नॉर्मली कहते हैं कि अपन किसी चीज की मतलब सर्विस दे रहे हैं, मतलब अपन कुछ ना कुछ अगले को प्रोवाइड करवा रहे हैं, तो Ecosystem भी अपन को बहुत सारी चीजें प्रोवाइड करवाता है, वो सारे प्रोडक्ट Ecological Services कहलाते हैं। All the product of ecosystem और process are named as ecosystem services. जैसे कि एयर प्यूरिफाई करते हैं Ecosystem, मतलब ऑक्सीजन देते हैं, बदले में सी ओ टू का इस्तेमाल कर लेते हैं, Nutrient Cycle चलते, चलाते हैं, सॉइल को फर्टाइल बनाते हैं, फर्टाइल सॉइल जनरेट भी करते रहते हैं, वाइल्ड लाइफ के लिए हैबिटाट भी प्रोवाइड करवा रहे हैं, बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन कर रहे हैं, और जो क्रॉप्स वगैरह जो अपन खेतीबाड़ी में करते हैं उनका पॉलिनेशन करवाने के लिए पॉलिनेटर्स भी है, वो भी Ecosystem ही अपन को प्रोवाइड करवा रहा है। स्टोरेज साइट प्रोवाइड करवा रहे हैं न्यूट्रिएंट्स के लिए। जैसे अपन को न्यूट्रिएंट्स चाहिए होते हैं क्रॉप लगाने के लिए तो अपन वहाँ सॉइल का इस्तेमाल करते हैं, तो सॉइल में न्यूट्रिएंट्स है तो ये एक स्टोरेज साइट हो गई अपने लिए। और एस्थेटिक बोले तो सुंदर भी दिखती है अपना नेचर, किसकी वजह से दिखता है? इतने वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिज्म और Ecosystem में जो जो चीजें हैं उनकी वजह से। कल्चरल वैल्यू है, स्पिरिचुअल वैल्यू है, तो ये सारी चीजें क्या कहलाती है? Ecological Services कहलाती है। अब रॉबर्ट कॉन्स्टेंजा करके एक मतलब थे, उन्होंने बोला कि अगर इन सब चीजों की एक प्राइस होती और प्राइस डिसाइड कर पाते तो अपन को इनकी और वैल्यू पता चलती कि कितनी चीजें अपन को फ्री में मिल रही है। तो उन्होंने ट्राई किया तो उन्होंने बताया कि करीब 33 ट्रिलियन यूएसडी पर ईयर अपन को इन Ecological Services के चुकाने पड़ते। और ये कितना ज्यादा अमाउंट है ये बताने के लिए कि जो ग्लोबल जीएनपी होती है वो करीब 18 ट्रिलियन, ट्रिलियन यूएसडी है। तो 18 ट्रिलियन यूएसडी मतलब ग्रॉस नेशनल, मतलब वो क्या कहते हैं, नेट Productivity है, उसका करीब डबल तो अपन को इनको Ecological Services के लिए चुकाना पड़ सकता अगर ये सारी चीजें अपन पैसे देकर करवाते तो। तो कितना ज्यादा फायदा होता है अपन को Ecosystem से, तो अपन को उसको क्या करना चाहिए, प्रोटेक्ट करना चाहिए, ठीक है। अब कुछ और इंफॉर्मेशन है कि करीब इस Ecosystem Services में अगर इतना पैसा देते हैं तो अपन 50% सिर्फ सॉइल फॉर्मेशन के लिए देते हैं, 10% ईच होता है रिक्रिएशन और Nutrient Cycle के लिए, और 6% ईच होता है क्लाइमेट रेगुलेशन और हैबिटाट फॉर वाइल्ड लाइफ के लिए। तो ये Ecological Services है जो अपन को फ्री में मिलती है, और अगर फ्री में नहीं मिलती तो इतना अमाउंट चुकाना पड़ता। तो ये अपना चैप्टर था जो जिसमें अपन ने Ecosystem के स्ट्रक्चरल फंक्शनल कंपोनेंट किए, साथ में Ecological Succession क्या होता है उसको भी अच्छे से देखा। उम्मीद करूंगा कि आज का ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल लगा होगा और आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले चैप्टर के वीडियो में, तब तक आप सब लोग खूब सारा हार्डवर्क कीजिए, खूब खुश रहिए, खूब मस्त रहिए। Thank you for watching.